हेलो बच्चों, कैसे हैं आप सब? बच्चों आपके लिए मैं एक बहुत ही शानदार टॉपिक पर वीडियो लेकर आया हूं। इस वीडियो को बढ़िया से देखना है, इस पूरे लेक्चर को अच्छे से क्लियर करना है। और इतना ही नहीं, इस लेक्चर को देखने के बाद डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक दिया गया है, उस लिंक पर क्लिक करके इस टॉपिक से रिलेटेड जितने भी क्वेश्चन है वो आपको उसमें दिए गए हैं। तो अच्छे से इस लेक्चर को देखो और उससे रिलेटेड सारे क्वेश्चंस को लगाओ। और इतना ही नहीं, इस वीडियो को अच्छे से लाइक करें बच्चों, अपने दोस्तों के साथ इसको शेयर करें और अगर आप चैनल पर हैं नए तो इसको सब्सक्राइब भी करें। थैंक यू बच्चों।
हेलो बच्चों, welcome to Doubtnut. Doubtnut पर आप सभी बच्चों का बहुत बहुत स्वागत है। उम्मीद है आप सभी बच्चे अपने घरों पर एकदम स्वस्थ हैं, मस्त हैं और अच्छे से अपने एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं। आ जाइए बच्चों, आप सभी बच्चों का बहुत बहुत स्वागत है बेटा। गुड इवनिंग जी, गुड इवनिंग, गुड इवनिंग। कैसे हो सारे बच्चे? आ जाइए, सभी बच्चों का बहुत बहुत स्वागत है बेटा। फटाफट से सब बच्चे क्लास को ज्वाइन करें, एक एक बात को बढ़िया से क्लियर करते हुए आगे बढ़ते जाएं। आ जाइए बच्चा, आ जाइए, आप सभी बच्चों का बहुत बहुत स्वागत है बेटा। हेलो जी, हेलो, हेलो बेटा, हेलो, कैसे हो सब बच्चे? ज्वाइन कर लो भाई, फटाफट से क्लास को ज्वाइन कर लो। सारे बच्चे क्लास में आ जाइए, एक एक बात को अच्छे से समझिए। हाँ जी, क्या बच्चों आपकी आवाज आ रही है बेटा मुझे? हेलो बच्चों, क्या मेरी आवाज आ रही है आपको? हाँ आ रही है, आ रही है, बच्चे आ गए। ओके, बहुत बढ़िया बेटा, बहुत बढ़िया बेटा, मैं एकदम बढ़िया हूं, एकदम मस्त हूं। मुझे लगा आपको मेरी आवाज नहीं आ रही तो मैं एक बार फोन में चेक कर रहा था कि बच्चों के पास मेरी आवाज जा रही है या नहीं जा रही है। ओके ओके, बहुत बढ़िया
कर रहा था कि बच्चों,
वेरी गुड। जय खाटू श्याम बच्चा, जय खाटू श्याम। कैसे हो बेटा? प्रियंका जी, महक, सोनाली, प्रियंका, स्वाति, कैसे हो बेटा? हाँ बेटा, क्लास का टाइम चेंज हो गया यार, इस क्लास का टाइम इवनिंग में शिफ्ट कर दिया। ओके, हेलो बेटा अरुण, कैसे हो सब बच्चे? प्रियंका, यशी, कैसे हो बेटा? ओके, सब बच्चों को फटाफट से बेटा मैसेज भेज दो कि हाँ भाई सर की क्लास स्टार्ट हो चुकी है। ओके नीलम, हेलो जी, हेलो बेटा, राधे राधे बेटा, राधे राधे बेटा। मैं एकदम बढ़िया हूं, एकदम मस्त हूं और आपको पढ़ाने में व्यस्त हूं। ओके तो बच्चों, जैसा कि आप स्क्रीन पर पीछे देख रहे हैं, यहां पर आज हम स्टार्ट करने जा रहे हैं एक न्यू चैप्टर। आज बच्चों हम स्टार्ट करने जा रहे हैं एक न्यू चैप्टर। ओके, कक्षा ग्यारहवीं का एक नया चैप्टर हम पढ़ेंगे बेटा। इन चैप्टर्स के जरिए देखो, सबसे पहले मुझे तुम्हें बताना था मोल कॉन्सेप्ट, ठीक है। उससे पहले मुझे पढ़ाना था तुम्हारा बेस।
सबसे पहले जब तुम कक्षा ग्यारहवीं में नए नए बच्चे आए थे तो मैंने तुम्हें क्या पढ़ाया था? सबसे पहले बेसिक पढ़ाया था कक्षा नवीं दसवीं का। एक बार जब मैंने तुम्हें वो पढ़ाया तुम्हारा बेस कवर हो गया। फिर उसके बाद मैंने तुम्हें पढ़ाया मोल कॉन्सेप्ट, मोल अवधारणा। तो वहां पर तुमने क्या किया, कुछ और अच्छी तरीके से चीजों को समझा, परखा और अपने ज्ञान को बढ़ाया। फिर मैंने क्या किया, थोड़ा और आपको कुछ नया टॉपिक पढ़ाया, जैसे कि परमाणु की संरचना। परमाणु की संरचना में आपने परमाणु की संरचना से संबंधित बहुत सारी बातें सीखी, वो बातें तुम्हारे आज पेड बैच में काम आ रही होगी। ओके, क्लियर। और उसके बाद मैंने आपको तत्वों का वर्गीकरण वाला चैप्टर पढ़ाया, जो कि आपका बहुत ज्यादा अच्छे तरीके से क्लियर हो गया होगा और आपको बहुत ज्यादा फायदा दे रहा होगा पेड बैच में। ओके, और अब उसके बाद मैंने आपको पढ़ाया था बेटा रासायनिक आबंधन एवं आण्विक संरचना। ओके, बहुत बढ़िया बच्चा, बहुत बढ़िया। ओके, हाँ जी, तो देखो ध्यान से, जब आपका उस समय पर अभी जो रासायनिक आबंधन वाला चैप्टर था उसमें मैंने बहुत सारी चीजें आपको पढ़ाई है, ये आपके पेड बैच में बहुत काम आएगी बच्चों। इन चीजों का आपको बहुत ज्यादा फायदा मिलने वाला है, बहुत ज्यादा बेनिफिट मिलने वाला है बच्चा। अब मैं चाहता हूं आपको मैं Organic Chemistry पढ़ाऊं, ठीक है, क्योंकि Organic Chemistry बच्चों को आनी चाहिए, उनका पहला प्यार होना चाहिए Chemistry में। मैं चाहता हूं बच्चों को उसका Chemistry का मतलब Organic Chemistry ऐसा लगना चाहिए। बेटा मैं एकदम बढ़िया हूं रोहित जी, आप बताओ आप कैसे हो? सारे बच्चे एकदम बढ़िया है ना? ओहो, कोई बात नहीं बेटा महक, कोई बात नहीं, कोई बात नहीं। तो सब बच्चों को फटाफट से बेटा इन्फॉर्म कर दें, सारे बच्चे आ जाएं बेटा। खुशी जायसवाल कैसे हो बेटा? कोमल, रोहित यादव, नीलम जी, सब बच्चे, जितेंद्र जी, जितेंद्र कैसा है बेटा? क्लास चल रही है, रुकी नहीं है। ओके, आ, आ, इस टाइम पर भी नहा कर आती हूँ। अरे वाह, क्या बात है बेटा, क्या बात है। ओके, तो आप सभी बच्चों का बहुत बहुत स्वागत है। तो बच्चा देखो ध्यान से, आज हम आपका Organic Chemistry का, आपकी जो Organic Chemistry बेटा, जिसका नाम है, चैप्टर का नाम है कार्बनिक रसायन, कुछ आधारभूत सिद्धांत एवं तकनीकें। ये जो चैप्टर है बेटा आपका पहला Organic Chemistry का, कार्बनिक रसायन का पहला चैप्टर है। अरे वाह, बहुत बढ़िया बेटा कोमल। ओके, तो यहां पर इस चैप्टर का हम पहला लेक्चर देखने वाले हैं। बहुत शानदार चैप्टर है, बहुत ही प्यारा चैप्टर है, गजब। ओके, तो हम इसको अच्छे से देखेंगे बेटा। ओके, क्लियर है? तो सब बच्चे फटाफट से ज्वाइन कर लो भाई, और क्या क्या बातें हैं, और आराम से चाय लेकर के आराम से बैठ जाओ, क्योंकि शाम का समय हो गया है, बढ़िया चाय वाय का टाइम हो गया है, तो बढ़िया चाय वगैरह पी लो या पी ली होगी आपने। तो चलिए बात करें आज हम क्या करने वाले हैं बच्चा। आज हम बात करेंगे बेसिक बेसिक परिचय के बारे में, परिचय के बारे में कि जो कार्बनिक रसायन है उसके बारे में हम कुछ बातें जानेंगे, कुछ बातें सीखेंगे, जो कि आपके लिए बहुत ही ज्यादा बेनिफिशियल रहेगी, बहुत ही ज्यादा फायदेमंद रहेगी। ओके, क्लियर बेटा? डेली शाम को पांच बजे ये क्लास होती है बेटा स्वाति, डेली फाइव पीएम पर ये क्लास होती है।
डेली 5 पीएम पर बच्चा ये क्लास होती है शाम को। ओके, अब आगे बढ़ते हैं। आगे बढ़े बच्चों, सबसे पहले तो आपको मेरे बारे में बताने की कोई जरूरत है ही नहीं बच्चा। ओके खुशी, हाँ काफी दिनों बाद आए आप बेटा। तो देखो ध्यान से, यहां पर बाकी सारी इंफॉर्मेशन तो आपके पास है ही सही। हेलो राजीव कुमार, कैसे हो बच्चा? गुड इवनिंग बेटा, गुड इवनिंग, स्वागत है आप सभी बच्चों का इस क्लास में। ओके, अब आगे बढ़ते हैं। हाँ जी, अब आगे बढ़ते हैं। आगे बढ़े बेटा तो स्टार्ट करते हैं आज का चैप्टर। बहुत ही प्यारा है, बहुत ही शानदार है और बहुत ही जबरदस्त है। ओके, तो बात की जाए कार्बनिक रसायन, कुछ आधारभूत सिद्धांत एवं तकनीकें। ओके, तो कार्बनिक रसायन है क्या? सबसे पहली बात तो ये आती है हमारे पास, व्हाट इज Organic Chemistry, कार्बनिक रसायन क्या है, व्हाट इज Organic Chemistry. ओके, तो बच्चों देखो ध्यान से, क्या आप मुझे बता सकते हो कार्बनिक रसायन है क्या? जितेंद्र यादव, ओके, सलोनी जी, ओके, हाँ जी, क्या है कार्बनिक रसायन? तो कार्बनिक रसायन देखो, आपने कक्षा दसवीं में पढ़ा होगा हाइड्रोकार्बन नाम का एक चैप्टर, कक्षा ग्यारहवीं में दो चैप्टर आए आपके, और कक्षा बारहवीं में अलग से बुक है। कक्षा बारहवीं में तो अलग से सेपरेट बुक है बेटा कार्बनिक रसायन की, अलग से ही बुक है। मतलब हमने थोड़ा पढ़ा, फिर थोड़ा और पढ़ा, फिर थोड़ा और पढ़ेंगे, जूम कर रहे हैं हम चीजों को। तो कार्बनिक रसायन है क्या? स्टडी ऑफ कार्बन या कार्बन कंपाउंड्स, कार्बन के यौगिकों का अध्ययन, जिस रसायन विज्ञान की जिस शाखा में किया जाता है बेटा। कार्बन मिलकर बने तत्व। बेटा तत्व तो एक ही होता है, तत्व नहीं होता, तत्व तो शुद्ध होता है। तत्व कार्बन से मिलकर जो यौगिक बन रहे हैं ना बेटा, उनके बारे में बात चल रही है। देखो व्हाट इज Organic Chemistry, क्या है कार्बनिक रसायन? तो कार्बनिक रसायन क्या है बेटा? रसायन विज्ञान की, रसायन विज्ञान की, रसायन विज्ञान की वह शाखा, वह शाखा जिसमें, जिसमें कार्बनिक यौगिकों, मतलब कार्बन के यौगिकों, जिसमें कार्बनिक यौगिकों, कार्बनिक यौगिकों की संरचना एवं संरचना, गुणधर्मों, गुणधर्मों एवं उनके निर्माण का अध्ययन किया जाता है, अध्ययन किया जाता है, अध्ययन किया जाता है, कार्बनिक रसायन कहलाती है, कार्बनिक रसायन कहलाती है। ओके, तो कार्बनिक रसायन है क्या बच्चा? It is the branch of chemistry which deals with the study of organic compounds, preparation organic compounds, properties of organic compounds, structure of organic compounds is called organic chemistry. It is the branch of chemistry which deals with study of preparation of structure of organic compounds called organic chemistry. तो कार्बनिक यौगिकों का निर्माण कैसे होता है, उनकी क्या-क्या विधियां होती है, उनकी क्या-क्या अभिक्रियाएं हैं, उन सारी बातों के बारे में जो हमें बताएगा बेटा वो है Organic Chemistry, कार्बनिक रसायन। बहुत ही शानदार है, बहुत ही प्यारा टॉपिक है बेटा, मजा आ जाएगा। ओके, तो यहां पर हमें Organic Chemistry के बारे में तो समझ में आ गया, मतलब यहां पर हम कुल मिलाकर के कार्बनिक यौगिक के बारे में पढ़ने वाले हैं, कार्बनिक यौगिक के बारे में हम पढ़ने वाले हैं। क्लियर है बच्चा? अब अगली बात कि सर कार्बनिक यौगिकों, सर Chemistry का कौन सा बुक परचेज करें? सबसे पहले तो तुम्हारे पास एनसीईआरटी होनी चाहिए। सबसे पहले तो बच्चों तुम्हारे पास एनसीईआरटी होनी चाहिए, ये तो सफिशिएंट है, अगर नहीं है तो खरीद लो, फिर बाकी बातें तुम पेड क्लास में पढ़ते रहो, सारी बातें क्लियर हो जाएगी, फिर कोई बुक की जरूरत नहीं पड़ेगी। और जरूरत पड़ेगी तो क्वेश्चंस के लिए, प्रैक्टिस क्वेश्चन के लिए ऑब्जेक्टिव बुक खरीद लो, अरिहंत की आती है, एररलेस की आती है, जिसमें पुराने क्वेश्चन हो, आपके NEET लेवल के या बोर्ड लेवल के या जेई लेवल के क्वेश्चंस हो, मजा आ जाएगा। अब देखो ध्यान से, आगे आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं बच्चा, आगे बढ़ते हैं, ठीक है। ये बातें हमने देखी, बहुत बढ़िया बच्चा, बहुत बढ़िया, वेरी गुड। अब बात आती है कार्बनिक यौगिकों के बारे में। अगर हम बात करें तो सुनो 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 यार, ये कार्बन के यौगिक पढ़ने के लिए हमने अलग से बुक बना ली। आपके सिलेबस में अलग से कोई ऐसा चैप्टर है कार्बनिक यौगिक, या ऐसे कोई एक ही चैप्टर जिसकी पूरी बुक ही बन गई? नहीं आया। कार्बन के कई सारे यौगिक पाए जाते हैं, लाखों यौगिक पाए जाते हैं। इसके पीछे कारण क्या है भाई? कार्बन इतने सारे यौगिक क्यों बना पा रहा है? उसके पीछे सीधा सीधा कारण यह है कि जो कार्बन है वैसे तो प्रकृति में बहुत कम मात्रा में पाया जाता है, कार्बन वैसे तो प्रकृति में बहुत कम मात्रा में पाया जाता है, लेकिन फिर भी इसके बहुत सारे यौगिक प्रकृति में उपस्थित हैं। मिलियंस ऑफ कंपाउंड, लाखों कंपाउंड कार्बन के पाए जाते हैं बच्चा। उसके पीछे क्या कारण है, वो सारे कारण बच्चा हम इस चैप्टर में पढ़ेंगे कि कार्बन के अंदर आपने कक्षा दसवीं में पढ़ा होगा संकलन प्रवृत्ति, आपने कक्षा दसवीं में पढ़ा होगा ना संकलन प्रवृत्ति, ठीक है, संकलन प्रवृत्ति कार्बन के अंदर संकलन, ये केवल बस ऐसे ही बता रहा हूं मैं, है ना। कार्बन के अंदर संकलन प्रवृत्ति कि अपने ही समान अन्य कार्बन परमाणुओं के साथ जुड़ने की इसके अंदर एक अद्वितीय क्षमता होती है, ठीक है, अपने ही समान अन्य कार्बन परमाणुओं के साथ जुड़ने की कार्बन में अद्वितीय क्षमता होती है। इस वजह से वो क्या बना पाता है, बहुत सारे यौगिक बना पाता है, ठीक है। दूसरी बात, चतुसंयोजकता, चतुसंयोजी, एक कार्बन चार बंध आराम से बना सकता है, इसलिए कार्बन चतुसंयोजी भी होता है, इसलिए कार्बन चतुसंयोजी भी होता है। हाँ, इसमें संकलन का गुण पाया जाता है, ये चतुसंयोजी होता है। क्या मेरी बात समझ में आ रही है? वेरी गुड, बहुत बढ़िया। ओके, तो यह बातें यहां पर आपको देखनी है, अच्छे से समझनी है। क्लियर है बच्चा? ओके, एक एक बात को बढ़िया से समझते हुए आपको क्लियर करना है, ठीक है जी। ओके, क्लियर है बच्चा? तो इन बातों का ध्यान रखिएगा। एक मिनट में एक टॉपिक को क्लियर कर देता हूं बच्चा इसमें। हाँ जी, तो देखो ध्यान से, क्या ये बात समझ में आ गई? इतनी बातें क्लियर हो गई। अब देखो ध्यान से कि ये कार्बनिक यौगिक, इसकी वास्तव में परिभाषा क्या होती है, क्या होता है कार्बन का यौगिक? अब कार्बनिक यौगिक की बात आ रही है, ऑर्गेनिक कंपाउंड। ऑर्गेनिक कंपाउंड क्या है कार्बनिक यौगिक? तो बच्चों अगर बात की जाए, अरे यार, अगर बात की जाए बच्चों यहां पर कार्बनिक यौगिक के बारे में, अगर बात की जाए बच्चा कार्बनिक यौगिक के बारे में, यदि बात की जाए साक्षी कार्बनिक यौगिक के बारे में, तो कार्बनिक यौगिक के है क्या? हम तो ये बोल सकते हैं कि कार्बनिक यौगिक, लेकिन अलग-अलग वैज्ञानिक आए, उन्होंने अपने अपने विचार रखे, ठीक है। हाँ जी, क्लियर है बेटा? बच्चा ये आपका कक्षा ग्यारहवीं का यार Organic Chemistry का पहला चैप्टर है। अब मैं कैसे बताऊं, देखो इस चैप्टर का नंबर सबसे लास्ट वाला चैप्टर है दैनिक जीवन में, मतलब पर्यावरणीय रसायन, उससे पहले हाइड्रोकार्बन, उससे पहले है ये पीछे से तीसरा चैप्टर है, पीछे से तीसरा चैप्टर, ठीक है, या चैप्टर नंबर दस ग्यारह ऐसे हो सकता है आपका, पीछे से तीसरा चैप्टर है Organic Chemistry का पहला चैप्टर, ठीक है, कार्बनिक रसायन एनसीईआरटी का। अच्छा बारह नंबर पर है, बिल्कुल बेटा बारह नंबर पर होगा, बिल्कुल बारह नंबर पर मान लिया मैंने, चैप्टर नंबर बारह, बहुत प्यारा चैप्टर है। ओके, तो कार्बनिक रसायन है क्या साक्षी? ओके, हाँ जी बच्चों, तो अब देखो ध्यान से यहां पर आइए जरा, तभी तो मिल नहीं रहा था, ओहो ठीक है, हाँ जी, तो देखो ध्यान से अब बात करें सिनू, यहां पर इसको आप अच्छे से देखिए, ध्यान समझिए। हाँ जी, कार्बनिक यौगिकों के बारे में अगर हम बात करें तो क्या था यार, शुरुआत में कुछ वैज्ञानिक आए थे बेटा, आपने अलग अलग वैज्ञानिकों के बारे में सुना हो, ठीक है, कुछ वैज्ञानिक आए, उन्होंने यहां पर इनके बारे में बताया कार्बनिक यौगिकों के बारे में कि कार्बनिक यौगिक है क्या। तो सबसे पहले एक वैज्ञानिक आए बेटा, जे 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 बर्जिलियस, इन्होंने कार्बनिक यौगिकों के बारे में बताया। जब अठारह सौ के समय की बात है, सन अठारह सौ, ठीक है, उस समय पर क्या थे, एक लगभग लगभग सन अठारह सौ की बात है, उस समय पर एक वैज्ञानिक थे जे जे बर्जिलियस, इन्होंने कार्बनिक यौगिकों पर आधारित एक सिद्धांत दिया, जैव शक्ति सिद्धांत, जैव शक्ति, वाइटल फोर्स थ्योरी, जैव शक्ति सिद्धांत इन्होंने दिया, जैव शक्ति सिद्धांत, हाँ बर्जिलियस, ठीक है। और यही बेटा यहां पर क्या होता है, कार्बनिक रसायन के जनक, फादर ऑफ Organic Chemistry, लिखित रूप में इन्होंने सब सारी बातें बताई, ठीक है, बताया होगा इनसे पहले भी किसी ने, लेकिन इन्होंने ही सारी बातें बताई। तो जैव शक्ति सिद्धांत, इन्होंने क्या कहा कि कार्बनिक यौगिकों का निर्माण तो अपने आप ही होता है, उनका निर्माण मानव के द्वारा नहीं किया जा सकता, उनके पीछे कोई जैवीय शक्ति है, कोई देवीय शक्ति है जिससे उनका निर्माण हो रहा है। आप नहीं बना सकते, हम नहीं बना सकते, इनको लेब में नहीं बना सकते हैं, हम सब्जियां लेब में नहीं बना सकते, इनको जमीन में गाड़ना पड़ेगा, फिर ये अपने आप ही फल फूलेगी। ओके, जैवीय शक्ति उनके पीछे निर्माण करने के पीछे। हमने ऐसे नहीं कि दूध डाला, शक्कर डाली, अदरक डाला और चाय बन गई, वो तो कृत्रिम है। लेकिन यहां पर जो चाय का पौधा, जैसे चाय आ रही है, वो कृत्रिम, वो प्राकृतिक है, आप उसमें कुछ नहीं कर सकते, ठीक है, उनके पीछे कोई जैवीय शक्ति है। तो देखो ध्यान से, यहां पर क्लियर है? ओके, हाँ बेटा देखो ध्यान से, वो जो चैप्टर है बेटा पूरा थ्योरेटिकल है, टेंशन ना लो, सब चीजें मैं खुद ही पढ़ाऊंगा, टेंशन ना लो साक्षी, टेंशन ना लो, सब कुछ मैं खुद ही पढ़ाऊंगा, आपको बढ़िया से लिखवा लिखवा कर पढ़ाऊंगा, ठीक है। हाँ जी, तो J J Berzelius father of organic chemistry. अब देखो ध्यान से यहां पर, अब यहां भी तो पढ़ा रहा हूं ना मैं, ठीक है। हाँ जी, अब देखो ध्यान से यहां पर बात करें, यहां पर हाँ लेब में फ्रूट्स, सर लेब में फ्रूट्स बनते हैं बेटा, वो हाइब्रिड होते हैं, उनका हाइब्रिडाइजेशन करवाया जाता है, फिर एक नया बीज तैयार किया जाता है, वो अलग चीज है। ओके, तो देखो ध्यान से हुआ क्या कि कार्बनिक यौगिकों का निर्माण, ठीक है ना, कार्बनिक इन इस, इस सिद्धांत जैव शक्ति, इस सिद्धांत के अनुसार, इस सिद्धांत के अनुसार कार्बनिक यौगिकों का, कार्बनिक यौगिकों का निर्माण के पीछे, निर्माण के पीछे, कार्बनिक यौगिकों के निर्माण, कार्बनिक यौगिकों के निर्माण के पीछे, के निर्माण के पीछे कोई जैवीय शक्ति होती है, शक्ति होती है, जिससे, जिससे इनका कोई जैवीय शक्ति होती है। अच्छा वो लिख ही दिया, अ, कोई जैवीय शक्ति है, अ, इन्हें, इन्हें प्रयोगशाला में, प्रयोगशाला में निर्मित नहीं किया जा सकता है, नहीं किया जा सकता है, इन्हें प्रयोगशाला में निर्मित नहीं किया जा सकता। सर जैवीय या देवीय, हाँ जैवीय बोलो या देवीय बोलो, बात एक ही है, ठीक है, ओके। हाँ जी बिल्कुल सर, आप बुक में की सब बता पढ़ा देते हैं, बिल्कुल बेटा बिल्कुल। इनऑर्गेनिक हार्ड होती है बेटा, कुछ हार्ड नहीं है इनऑर्गेनिक में, क्या हार्ड था, कुछ हार्ड नहीं बेटा, सब आसान है, सब सरल है। तो देखो ध्यान से, यहां पर इस सिद्धांत के अनुसार क्या होता है कि जो कार्बनिक यौगिक है उनका निर्माण अपने आप होता है, जैसे कि साग सब्जियां हो गई, प्राणी हो गए, इनका निर्माण अपने आप होता है, ठीक है, इन्हें लेब में निर्मित नहीं किया जा सकता, ये जैव शक्ति सिद्धांत हुआ। अब इनको स्टार्टिंग में सबने मान लिया कि हाँ यार इनका निर्माण अपने आप ही होता होगा, ऐसा कुछ होता होगा। अब धीरे धीरे बात आगे बढ़ी, कुछ साल बीते, एक साल, दो साल, तीन साल, चार पांच साल, ऐसे कुछ साल बीते। फिर बात है बेटा लगभग लगभग सन, अगली बात है लगभग लगभग सन 1829 के अंदर, लगभग लगभग सन 1829 में एक वैज्ञानिक थे जिनका नाम है एफ वोलर।
एफ वोलर, ये वैज्ञानिक एफ वोलर, ए एफ वोलर ने क्या किया, ये भी टेस्ट, ये भी वैज्ञानिक थे तो क्या हम भी थोड़ा वैज्ञानिक दिमाग लगा लें। इन्होंने क्या किया, एक अकार्बनिक यौगिक, क्लियर है बेटा साक्षी, क्लियर? हाँ जी, एक अकार्बनिक यौगिक, ठीक है साक्षी टेंशन ना लो, आज से दूंगा, ठीक है बेटा, टेंशन ना लो। एक अकार्बनिक यौगिक एफ वोलर ने क्या किया, एक, सर आपके साथ लिखता हूं तो इसलिए राइटिंग खराब हो जाती है बेटा, ऐसा नहीं, अच्छे से देख ले, राइटिंग, राइटिंग बढ़िया होनी चाहिए तुम्हारी, ठीक है, राइटिंग अच्छी होनी चाहिए। एफ वोलर, एफ वोलर ने क्या किया, एक अकार्बनिक यौगिक, एक अकार्बनिक यौगिक यूरिया, ये क्या है, एक अकार्बनिक यौगिक है। अच्छा सुनो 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 सुनिए, सॉरी गलत हो गया, गलत हो गया, यूरिया तो बनाया था, एक अकार्बनिक यौगिक लिया, उस यह अकार्बनिक यौगिक की मदद से, हाँ 1827 28 कोई दिक्कत नहीं बेटा, अगर आप यहां पर 28 भी लिख दोगे, 27 भी लिख दोगे, 27 28 भी लिख दोगे, कोई नहीं पूछ रहा, ठीक है, सन वगैरह नहीं पूछे जाते हैं, ठीक है, अपन कोई छोटी क्लास नहीं पढ़, युद्ध कब लड़ा गया था, युद्ध थोड़ी नहीं, छोटी मोटी बात है, ये नहीं पूछी जाती बेटा, ठीक है। एफ वोलर ने, ठीक, तो यहां पर एक अकार्बनिक यौगिक लिया जिसका नाम था NH4CNO, NH4CNO, इसे कहा जाता है अमोनियम साइनेट, इसका नाम है बेटा अमोनियम साइनेट, जो कि एक अकार्बनिक यौगिक है। इस अकार्बनिक यौगिक को इन्होंने क्या किया, गर्म किया, इस अकार्बनिक यौगिक को गर्म किया और इससे यूरिया बनाया। यूरिया जानते हो ना, यूरिया को हम खादों में किसमें यूज करते हैं बेटा, खाद के तौर पे इस्तेमाल करते हैं यूरिया, जिसका सूत्र होता है बेटा NH2CONH2, यूरिया बनाया, यूरिया जो कि क्या है, एक कार्बनिक यौगिक है, एक कार्बनिक यौगिक है। तो देखो ध्यान से बच्चा, यहां पर हम ये बोल सकते हैं कि भैया सबसे पहले तो बर्जिलियस आए, बर्जिलियस ने क्या दिया, जैव शक्ति सिद्धांत दिया। उन्होंने कहा कि कार्बनिक यौगिकों का निर्माण लैब में नहीं किया जा सकता है, ये प्रकृति में अपने आप ही बनते हैं, इनके पीछे कोई जैवीय शक्ति है या कोई देवीय शक्ति है जो इनका निर्माण कर रही है, हम नहीं कर सकते। लेकिन उस, उस 1828 के लगभग लगभग एक वैज्ञानिक आए एफ वोलर, इन्होंने क्या किया, एक अकार्बनिक यौगिक की मदद से कार्बनिक यौगिक का निर्माण कर दिया लैब में। वो अकार्बनिक यौगिक था अमोनियम साइनेट, और उसकी मदद से एक कार्बनिक यौगिक यूरिया बनाया। तो प्रथम यूरिया क्या है बेटा, प्रथम प्रथम संश्लेषित कार्बनिक यौगिक, प्रथम संश्लेषित कार्बनिक यौगिक का खिताब मिला हुआ है इसे, कार्बनिक यौगिक है आपका यूरिया। प्रथम संश्लेषित कार्बनिक यौगिक बेटा ये है यूरिया। ओके, हेलो बच्चा, हेलो जी, हेलो हेलो सर, आप बहुत दिनों बाद मिले मुझसे, स्कूल चला जा गई थी इसलिए। ओहो कोई बात नहीं बेटा, कोई बात नहीं, शाम को आ जाएगा। अरे दीपिका जी क्या हाल है, सब बढ़िया है, खैरियत है सब? ओके, तो यहां पर इस तरीके से ये हुआ। अब जैसे जैसे इसकी खोज हुई, फिर लोगों ने एसिटिक अम्ल बना दिया, ठीक है, फिर और सारे कई सारे कार्बनिक यौगिक बनते गए। किसी ने एसिटिक अम्ल बना दिया, किसी ने मीथेन बना दिया, किसी ने कुछ और बना दिया। तो इस प्रकार से यह पता लगने लग गया कि कार्बनिक यौगिक प्रयोगशाला में बनाए जा सकते हैं। क्रिश, समझ आ रहा है? तो इसका मतलब यह परिभाषा गलत थी। और फिर इसी के साथ जैवीय शक्ति सिद्धांत का खंडन हो गया कि कार्बनिक यौगिक, क्लियर है बच्चा, कार्बनिक यौगिक लैब में भी बनाए जा सकते हैं। क्या मेरी बात समझ में आ रही है? कार्बनिक यौगिक लैब में भी बनाए जा सकते हैं। सर आपका नाम क्या है? बेटा my name is Anthony Gonsalves, ठीक है बच्चा, देखो ध्यान से, my name is Kamesh Jangid, ठीक है, आप केजे सर के नाम से ही मुझे बुला सकते हैं, ठीक है, हाँ जी, क्लियर है? ओके लक्ष्मण, हाँ जी। तो यहां पर इस तरीके से हमने चीजों को देखा, समझा और सीखा। सर आज से शुरू हुआ है क्या क्लास? बिल्कुल बेटा, ये पहला ही चैप्टर है, मतलब पहला ही लेक्चर है। सर NH4NCO में कैसे, इसमें तो कार्बन है ना। अरे भैया ये अकार्बनिक कैसे? अच्छा इसमें कार्बन तो है। अच्छा बहुत क्वेश्चन, बहुत बढ़िया क्वेश्चन, बहुत बढ़िया। अमोनियम साइनेट, एक बच्चा बोल रहा है सर ये अकार्बनिक कैसे, इसमें तो कार्बन है। बेटा हर एक कार्बन रखने वाला यौगिक कार्बनिक नहीं होता है, उसके अंदर गुण होने चाहिए, वो अपने आप बनता हो, उसके अंदर और भी तो क्वालिटी होनी चाहिए जो हाइड्रोकार्बन में होती है, जो बाकी कार्बनिक यौगिकों में होती है। ऐसे तो कार्बन बहुत सारे यौगिकों में होता है, जैसे कि आप किसी भी, जैसे कि बोल दो सोडियम कार्बोनेट, सर इसमें भी तो कार्बन है, कार्बोनेट कार्बनिक होना चाहिए, वो अकार्बनिक होता है। क्लियर है बच्चा? बिल्कुल बेटा रोहित यादव, बिल्कुल। ओके देवेंद्र, साक्षी, हाँ क्या समझ में आया? तो ये प्रथम कार्बनिक यौगिक है बेटा। डेली शाम को होएगी ये क्लास, डेली शाम को ये क्लास होएगी, टेंशन ना लो। इतनी बातें हो गई, इतनी बातें हो गई। अब देखो आगे बढ़ते हैं, अब बढ़ते हैं आगे। तो सर इसका मतलब ये है कि हाइड्रोकार्बन कार्बनिक यौगिकों की पुरानी परिभाषा गलत है, तो नई परिभाषा, ठीक है ना, यहां पर इन्हें कहा गया फिर हाइड्रोकार्बन।
इन्हें कहा गया हाइड्रोकार्बन। तो हाइड्रोकार्बन कार्बनिक यौगिक ही कहलाते हैं। तो हाइड्रोकार्बन क्या है? कार्बन और हाइड्रोजन से मिलकर बने यौगिकों को हाइड्रोकार्बन कहा जाता है। ये लैब में ही बन सकते हैं, ये प्राकृतिक, प्राकृतिक रूप से ही बन सकते हैं। बिल्कुल बेटा सर आप क्लास, अ, दो बार पढ़ाते हो? हाँ हाँ, मैं कक्षा बारहवीं दो बार पढ़ाता हूँ बेटा, और मैं तीन जगह पढ़ाता हूँ। बात ये कक्षा बारहवीं में तीन जगह पढ़ाता हूँ, जेई वाले चैनल पे पढ़ाता हूँ, ऐप पर पढ़ाता हूँ और यूपी हैप पर पढ़ाता हूँ, तीन जगह पढ़ाता हूँ बेटा मैं, ठीक है। हाँ जी, तो हाइड्रोकार्बन, हाइड्रोकार्बन की डेफिनेशन क्या है बच्चा? ठीक है, ओके, हाँ जी, कोई बात नहीं बेटा दीपिका, कोई बात नहीं। हाइड्रोकार्बन क्या है? कार्बन एवं हाइड्रोजन से मिलकर बने यौगिक हाइड्रोकार्बन कहलाते हैं, यौगिक हाइड्रोकार्बन कहलाते हैं। कार्बन और हाइड्रोजन से मिलकर बने यौगिक हाइड्रोकार्बन कहलाते हैं। लेकिन क्या यही हो सकते हैं? नहीं, इनके अलावा कार्बनिक यौगिकों में ऑक्सीजन भी हो सकता है, नाइट्रोजन भी हो सकता है, सल्फर भी हो सकता है, ठीक है। इनके अलावा, इनके अलावा कार्बनिक यौगिकों में, कार्बनिक यौगिकों में, कार्बनिक यौगिकों में, कार्बनिक यौगिकों में नाइट्रोजन, फास्फोरस, सल्फर, ऑक्सीजन आदि परमाणु भी उपस्थित हो सकते हैं, आदि परमाणु भी उपस्थित, उपस्थित, आदि परमाणु भी उपस्थित हो सकते हैं। क्या मेरी बात समझ में आ रही है? आदि परमाणु भी उपस्थित हो। सर ये तो पढ़ाए हैं ना, बिल्कुल बेटा, क्या मतलब? ओके क्लियर है जी, सब बच्चों को समझ में आया? मतलब हाइड्रोकार्बन में कार्बन के अलावा कार्बन हाइड्रोजन तो होगा ही सही, लेकिन कुछ कंपाउंड ऐसे होंगे बेटा, कुछ यौगिक ऐसे होंगे उसमें कार्बन भी, कार्बन और हाइड्रोजन के अलावा ऑक्सीजन हो सकता है, नाइट्रोजन हो सकता है, सल्फर हो सकता है, फास्फोरस हो सकता है, हो सकता है ये इसका, ठीक है ना, तो उन्हें भी कार्बनिक यौगिक कहेंगे। ठीक है लक्ष्मी, ये पॉइंट क्लियर हुआ, ये बात समझ में आई बेटा क्रिश? ओके, अब आगे देखो, अब आगे देखो, ये जो हाइड्रोकार्बन है, ठीक है, बहुत बढ़िया दीपिका, बहुत बढ़िया। अब अगर हम बात करें ये हाइड्रोकार्बन, सर ये हाइड्रोकार्बन कितने प्रकार के होते हैं ये भी तो बताओ सर, ये हाइड्रोकार्बन कितने प्रकार के होते हैं? ओके, तो देखो ध्यान से, एक बेसिक सा वर्गीकरण हम देखते हैं, एक बेसिक सा वर्गीकरण देखते हैं। ओके बिल्कुल बच्चा बिल्कुल, हाँ जी। अगर हम बात करें हाइड्रोकार्बन, अगर हम बात करें बच्चा बेसिक बेसिक हाइड्रोकार्बन, हाइड्रोकार्बन खुली श्रृंखला वाले भी हो सकते हैं और बंद श्रृंखला वाले भी, मतलब चक्रीय भी हो सकते हैं, ठीक है। देखो हाइड्रोकार्बन तीन प्रकार के बेटा, वो तो छोटी क्लास में होते थे, ठीक है। अब देखो ध्यान से, हाइड्रोकार्बन बेसिकली यहां पर हम बात करें तो दो प्रकार के, ठीक है, खुली श्रृंखला वाले या बंद श्रृंखला वाले, ठीक है। जैसे कि देखो एक होते बेटा आपके खुली श्रृंखला वाले, खुली श्रृंखला वाले, एक होते हैं आपके बंद श्रृंखला, बंद श्रृंखला, जिन्हें क्या बोला जाता है बेटा, चक्रीय या वलय युक्त, वलय युक्त। क्लियर है, समझ में आ रहा है, वलय युक्त। अब देखो ध्यान से, खुली श्रृंखला वाले हो गए, चक्रीय और अचक्रीय, या इन्हें आप अचक्रीय भी बोल सकते हैं, इन्हें आप अचक्रीय भी बोल सकते हैं। हाँ बिल्कुल बेटा, कक्षा ग्यारहवीं पांच बजे होती है और छह बजे फिर मेरी बारहवीं होती है। ओके हाँ जी बच्चों, आपको सब कुछ यहीं लिखना पड़ेगा बेटा। ओके, खुली श्रृंखला वाले हो जाएंगे और या फिर बंद श्रृंखला वाले, ठीक है। अस, इन्हें इंग्लिश में कहा जाता है असाइक्लिक, इन्हें कहा जाता है बच्चा साइक्लिक, ठीक है। और जो बंद श्रृंखला वाले होते हैं, जैसे कि देखो इसके उदाहरण देख लो, इसका उदाहरण है बेटा एल्केन, खुली श्रृंखला में एल्केन आता है, खुली श्रृंखला में क्या आता है, एल्केन आता है। खुली श्रृंखला में बेटा एल्कीन भी आती है, खुली श्रृंखला में बेटा एल्काइन भी आती है। ओके, एल्केन का सामान्य सूत्र आपने पढ़ा होगा सर, जितने कार्बन होते हैं उसके दुगने, जितने कार्बन होते हैं उसके दुगने में दो जोड़ दो, उतने यदि हाइड्रोजन है तो वो एक एल्केन होगा। ओके, एल्केन क्या होता था सर, जितने कार्बन होते हैं उसके डुबल दुगने अगर हाइड्रोजन हो तो वो एक एल्कीन होता है। एल्काइन क्या होता है सर, जितने कार्बन होते हैं उसके दुगने में से दो कम कर दो, उसके दुगने में से दो कम कर दो तो वो एल्काइन की कैटेगरी में आएगा। आएगा कि नहीं आएगा? आएगा। बंद श्रृंखला वाले, वहां पर देखो ये क्लियर हो गया। बेसिक बेसिक थोड़ा थोड़ा हम देखेंगे, धीरे धीरे थोड़ा थोड़ा कर करके सीखते जाएंगे बच्चा। क्लियर है? ओके हाँ जी क्रिश सर आप बोल रहे हैं फिर भी आप शांत लग रहे हैं, ऐसे कैसे हो रहा है मतलब? ओके टेंथ में पढ़ा था ना बेटा ये आपने, भाई वही टेंथ वाली चीजें आपको याद आएगी, समझ में आया? इवनिंग में बेटा अभी अभी पढ़ाने लगा हूं दो दिन से, ओके मंडे से पढ़ाने लगा हूं इवनिंग में। अब देखो ध्यान से उसी तरीके से चक्रीय, चक्रीय भी बेटा दो प्रकार के होते हैं, चक्रीय भी दो प्रकार के होते हैं, चक्रीय दो प्रकार के होते हैं। एक होता है बेटा आपका समचक्रीय, एक होते हैं आपके विषम चक्रीय। सम जब चक्र में सभी परमाणु एक जैसे हों उन्हें समचक्रीय कहा जाता है। विषम चक्रीय जब चक्र में जो वलय है उसमें कार्बन के अलावा कोई दूसरा परमाणु आ जाए, ठीक है, समचक्रीय विषम चक्रीय। अब देखो ध्यान से, जो समचक्रीय है ना, इन्हें इंग्लिश में कहा जाता है बेटा होमोसाइक्लिक, इन्हें कहा जाता है heterocyclic, heterocyclic, homocyclic, heterocyclic. Thank you बेटा, थैंक यू कोमल। समचक्रीय विषम चक्रीय। अब देखो इनके भी दो प्रकार होते हैं, उनके भी दो प्रकार होते हैं और बाकी और होते हैं, फिर वो धीरे धीरे आप सीखते जाओगे आगे, ठीक है। समचक्रीय के दो प्रकार, विषम चक्रीय के दो प्रकार। समचक्रीय बेटा ये एलिफेटिक भी होते हैं और इन्हें दूसरों को कहा जाता है एरोमेटिक। और समचक्रीय एलिफेटिक, इन्हें बेटा एलिसाइक्लिक के नाम से भी जाना जाता है, एलिसाइक्लिक, साइक्लिक, ठीक है। थोड़ा थोड़ा पढ़ेंगे, टेंशन ना लो, थोड़ा थोड़ा करके पढ़ेंगे, थोड़ा थोड़ा पढ़ेंगे, टेंशन ना लो। और एरोमेटिक तो एरोमेटिक है ही सही, सेम यही दो प्रकार इनके लिए भी होते हैं, एलिफेटिक भी होते हैं ये और एरोमेटिक भी होते हैं, एरोमेटिक, ठीक है जी, ओके। थोड़ा थोड़ा करके पढ़ेंगे हम। तो उम्मीद है ये बातें समझ। देखो समचक्रीय का मतलब सर, समचक्रीय का मतलब जब केवल वलय में केवल कार्बन कार्बन, देखो कार्बन ही कार्बन, ये देखो कार्बन ही कार्बन, ये समचक्रीय। विषम चक्रीय जब वलय में कोई दूसरा भी आ जाए, जैसे कि मैंने यहाँ पे ऑक्सीजन लगा दिया, वलय में कार्बन के अलावा कोई और भी आ गया तो विषम चक्रीय। ओके, समझ में आ रहा? धीरे धीरे हम बहुत कुछ पढ़ेंगे। हाँ, बेंजीन भी लगा सकते हो, इसमें गोला लगा दो बेंजीन बन जाएगा, ठीक है। बहुत सारे बच्चों को समझ में नहीं आ रहा होगा, धीरे धीरे पढ़ेंगे। मैंने कहा ना दिमाग पे ज्यादा लोड मत लो, एकदम निश्चिंत होके बैठो, सब समझ में आएगा। हल्के हल्के धीरे धीरे करते करते आपको सीखना है। क्लियर है? बहुत बढ़िया बच्चा, बहुत ही बढ़िया जहांगीर साहब। तो ये एक एक बात आप बढ़िया से सीखते जाएंगे, बढ़िया से क्लियर करेंगे और अच्छे से आपको लगेगा अरे बहुत मक्खन है, एकदम मक्खन की तरह चल रही चीजें। क्लियर है बच्चा? बहुत बढ़िया। तो ये एक बेसिक आइडिया हमने लिया, एक बेसिक आइडिया हमने अभी लिया, ठीक है, ठीक है जी। हाँ बिल्कुल, डेली क्लास आप ही लेंगे रोज बेटा, मैं ही लूंगा, Chemistry कोई दूसरा थोड़ी ना पढ़ाएगा, नहीं पढ़ाऊंगा, टेंशन ना लो। ओके, हाइड्रोकार्बन के बारे में इतनी बात हो गई।
अब अगली बात, हाइड्रोकार्बन सर हमने थोड़ा तो देखा सर, थोड़ा थोड़ा तो समझ में आ रहा है। अब सर हाइड्रोकार्बन को, हाइड्रोकार्बन को देखो ध्यान से, अभी कुछ बातें और है, धीरे धीरे आपको पता चलेगा सर संतृप्त क्या होता है, असंतृप्त क्या होता है, धीरे धीरे बातें चलेगी पता, धीरे धीरे आपको सारी बातें पता चलेगी, है ना। अब देखो बात करें यहां पर, अगर हम बात करें यहां पर जैसे कि हाँ ये भी लिखवा देता हूं मैं आपको, है ना, संतृप्त हाइड्रोकार्बन क्या होता है। संतृप्त हाइड्रोकार्बन, सैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन, सैचुरेटेड में जब कार्बन कार्बन के बीच में केवल एकल बंध हो, ठीक है, वे हाइड्रोकार्बन, वे हाइड्रोकार्बन जिनमें कार्बन कार्बन के मध्य केवल एकल बंध उपस्थित हो, केवल एकल बंध उपस्थित हो, वो कहलाते हैं बेटा संतृप्त। बहुत बढ़िया। जैसे कि देखो आपने पढ़ा होगा ना उदाहरण, जैसे कि देखो सी एच फोर मीथेन, यहां तो एक ही कार्बन है, खैर कोई दिक्कत नहीं है। सी टू एच सिक्स, इसमें क्या है, दो कार्बन है, दोनों कार्बन के बीच में एकल बंध है, इससे तीन हाइड्रोजन है, इसमें भी तीन हाइड्रोजन है, इसमें कार्बन कार्बन के बीच में एकल बंध है, अतः यह संतृप्त है। एल्केन संतृप्त है, एल्केन में संतृप्त। ये क्या है, इथेन है बेटा, यह संतृप्त है। कार्बन कार्बन के बीच में सिंगल बॉन्ड होना चाहिए। अब बात करें असंतृप्त के बारे में, असंतृप्त हाइड्रोकार्बन, असंतृप्त हाइड्रोकार्बन, अनसेचुरेटेड, इसे क्या कहा जाता है इंग्लिश में, अनसेचुरेटेड हाइड्रोकार्बन। शॉर्ट में लिख रहा हूं बेटा एच सी, है ना, आप समझ जाए, समझ जाएंगे धीरे धीरे। जब कार्बन कार्बन के बीच में बहुबंध हो, बहुत बढ़िया बेटा महक, बहुत बढ़िया। जब हाइड्रोकार्बन में उपस्थित कार्बन परमाणुओं, कार्बन परमाणुओं के मध्य, कार्बन परमाणुओं के मध्य बहुबंध उपस्थित हो। बहुबंध का मतलब डबल बॉन्ड या ट्रिपल बॉन्ड जो भी है, ठीक है ना, जिन जिनके मध्य बहुबंध, उपस्थित हो, असंतृप्त हाइड्रोकार्बन कहलाते हैं। जैसे कि देखो उदाहरण, जैसे कि एल्कीन। एल्कीन में क्या होता है बेटा? कार्बन कार्बन डबल बॉन्ड होता है, अगल बगल में भले कोई भी जुड़ रहा हो, कोई मतलब नहीं, डबल बॉन्ड तो होएगा ही होएगा। ओके, हाँ जी। और अगर हम बात करें एल्काइन, एल्काइन में क्या होता है? कार्बन कार्बन ट्रिपल बॉन्ड तो होता ही है, अगल बगल में कोई भी जुड़े कोई मतलब नहीं है। समझ में आया बेटा? एल्कीन, इसमें डबल बॉन्ड तो होएगा ही होएगा, अगल बगल में कोई भी जुड़े, ट्रिपल बॉन्ड होएगा, अगल बगल में कोई जुड़े, कार्बन चार बंध बनाता है। क्या ये सारी बातें समझ में आ गई? तो अनसेचुरेटेड हाइड्रोकार्बन समझ में आया, असंतृप्त हाइड्रोकार्बन समझ में आया बेटा, क्लियर है? तो थोड़ा थोड़ा आप चीजों को लेकर क्लियर हो रहे हैं, ठीक है ना। संतृप्त में जैसे कि संतृप्त का उदाहरण, जैसे कि ये क्या है, एल्केन है, ये एल्केन है, ठीक है, olefinic bond, triple acetylic bond, बहुत बढ़िया क्रिश, ओके, हाँ जी। और यहां पर ये एल्कीन हो गया और ये एल्काइन हो गया। सदरुद्दीन समझ में आया बेटा? तो जो बच्चा पहली बार यहां पर पढ़ रहा है ना बेटा, पहला लेक्चर देख रहा है, ये आज, ये आज लेक्चर नंबर वन है, आज लेक्चर नंबर वन है। डेली आप इस क्लास को देखिए, मजा आ जाएगा आपको, यकीन के साथ कह रहा हूं, मजा आ जाएगा। डेली आप इस क्लास को देखो, गदगद हो जाओगे, सारी बातें क्लियर हो जाएगी, आपको ऐसा लगेगा सब मक्खन चल रहा है। ओके, तो डेली आओ, डेली पाओ। अब इसके बाद आगे, अब इसके बाद आगे, ठीक है ना। इसमें अच्छे से मैं टाइम लूंगा, कुछ बातें मैं आपको बढ़िया से सिखा दूंगा अच्छे से। ओके, बहुत बढ़िया अरुण, वेरी गुड। अब इसके बाद बच्चा आता है हाइड्रोकार्बन का प्रदर्शन। किसी हाइड्रोकार्बन को हम किस तरीके से प्रदर्शित कर सकते हैं, जैसे कि मैंने सोचा ब्यूटेन। अब ब्यूटेन को प्रदर्शित करने के लिए क्या क्या, सर आप इंस्टा वाली फोटो में आदित्य नारायण लग रहे हो, थैंक यू बेटा। हाँ जी, तो अगर आपसे ये पूछ लिया जाए ब्यूटेन, ब्यूटेन, ब्यूटेन को कितने, sir live class, sir live नहीं बट रिकॉर्डेड क्लास देख लेता हूं, बहुत बढ़िया बेटा, बहुत बढ़िया। हाँ जी, अब देखो ध्यान से यहां पर हाइड्रोकार्बन का प्रदर्शन। अगर हम बात करें हाइड्रोकार्बन का प्रदर्शन, मतलब किसी हाइड्रोकार्बन को मैं कितने तरीके से रिप्रेजेंट कर सकता हूं, रिप्रेजेंटेशन ऑफ हाइड्रोकार्बन चार तरीकों से। कितने तरीकों से? चार तरीकों से। देखो ध्यान से, फिर बाकी बातें अगली क्लास में करेंगे, ठीक है ना। किसी भी हाइड्रोकार्बन का प्रदर्शन चार तरीके से किया जा सकता है, किया जा सकता है, ठीक है ना। देर आर सेवरल मेथड्स, लाइक जैसे कि देखो ध्यान से यहां पर फर्स्ट अणुसूत्र द्वारा, बाय मॉलिक्यूलर फॉर्मूला। जैसे कि मान लो मुझे ब्यूटेन लिखना है तो ब्यूटेन मतलब ब्यूट मतलब चार कार्बन, एन मतलब एल्केन, तो जितने कार्बन होते हैं उसके दुगने से दो ज्यादा, चार का दुगना आठ, आठ और दो दस, ये ब्यूटेन है, ठीक है। दूसरा संघनित अणुसूत्र द्वारा, अब इसमें चार कार्बन तो है, एक दो तीन चार, अब इसके अंदर यार ये कार्बन कोने पर है तो एक बंद इसके साथ बनाएगा तो तीन किसके साथ बनाएगा, हाइड्रोजन के साथ, सी एच थ्री। ये कार्बन इधर कार्बन से जुड़ा हुआ है, उधर कार्बन से जुड़ा हुआ है, कितने बंद बना लिए, दो बंद बचे, दो किसके साथ बनाएगा, हाइड्रोजन के साथ, सी एच टू। ये कार्बन दो बंद पहले बना रखा है, एक इधर एक उधर, अब दो किसके साथ बनाएगा, हाइड्रोजन के साथ, सी एच टू। ये कार्बन एक ऑलरेडी बना चुका है तो एक तीन बचे तीन किसके साथ बनाएगा, सी एच थ्री। तो थोड़ा और जूम कर दिया चीजों को हमने, थोड़ा और जूम कर दिया, इसको मैंने जूम किया ऐसा दिखा। अगला विस्तारित अणुसूत्र द्वारा, अगली क्लास में बहुत बढ़िया से प्रैक्टिस कराऊंगा इनकी। अणुसूत्र द्वारा विस्तारित अणुसूत्र, एक्सपांडेड मॉलिक्यूलर फॉर्मूला, थोड़ा इसको भी, इनके बीच के बंद भी दिखा दो। अरे कार्बन यहां पर चारों एकल बंद द्वारा जुड़े हुए हैं, इस कार्बन ने एक बंद बना रखे हैं, तीन और बना दो हाइड्रोजन के साथ, फिर दो इसके बना दो, इसके चार में से दो बचे हुए दो बना दो हाइड्रोजन के साथ, इसका एक पूरा हो गया, तीन बना दो हाइड्रोजन के साथ, ये विस्तारित अणुसूत्र हो गया। समझ में आया? और एक लास्ट है बेटा, सबसे इंपॉर्टेंट, बंधन रेखा सूत्र, सबसे इंपॉर्टेंट बंधन रेखा सूत्र, बंधन रेखा सूत्र, बॉन्ड लाइन फॉर्मूला, यही तुम्हें समझना है। ये तो लल्लू पल्लू है सब के सब, केवल बंध को दिखाना है, केवल बंध को दिखाना है। एक दो तीन और चार, हाइड्रोजन कार्बन कार्बन, केवल कार्बन कार्बन के बंध दिखाने हैं। कितने कार्बन है, कितने बंध है, एक दो तीन बंध है, तो एक दो तीन, खत्म बात। बस केवल बंध बताना है, जिग जैग टेढ़ी मेढ़ी टेढ़ी मेढ़ी रेखाएं, क्यों, ये चतुष्फलकीय संरचना बनाता है। बस ये बन गया C four H eight, C four H ten.
यह एक कार्बन, दो कार्बन, तीन कार्बन, चार कार्बन, ये एकल बंध, फिर अगला एकल बंध, अगला एकल बंध। ओके, हाइड्रोजन नहीं बताते हैं इसमें, इसमें हाइड्रोजन नहीं बताते हैं, वो दिमाग की, दिमाग से सोचना है। पढ़ेंगे हम अगले लेक्चर में पढ़ेंगे बेटा, अगले लेक्चर में पढ़ेंगे। देखो यह कार्बन एक कार्बन के साथ जुड़ा हुआ है, बाकी तीन बंध किसके साथ बनाए होंगे? हाइड्रोजन के साथ बनाए होंगे। तो इसका मतलब है इस कार्बन से तीन हाइड्रोजन जुड़े हुए हैं, आपको दिखाने नहीं, वो जुड़े हुए हैं। ये कार्बन एक इधर बंध बना रहा है, एक इधर बना रहा है, तो दो बंध हाइड्रोजन के साथ जुड़े हुए होंगे। यहां पर दो जुड़े हुए होंगे, यहां पर तीन जुड़े हुए होंगे, भूल जाओ उनको। मतलब ऐसा लिखा है, कॉर्नर पर सी एच थ्री, यहां सी एच टू, यहां सी एच टू और यहां सी एच थ्री, ऐसे। क्लियर है? तो ऐसा या वैसा बात एक ही है। क्लियर बच्चा? ओके, तो इसके बाद की बातें वो सब करेंगे हम अगली क्लास में। तो आई होप आपका बेसिक बेसिक पार्ट अच्छे से समझ में आ गया होगा आपको, ठीक है ना। तो रिप्रेजेंटेशन कैसे करते हैं, वर्गीकरण क्या है, हाइड्रोकार्बन क्या है, उनकी परिभाषा, थोड़ा थोड़ा बेसिक बेसिक बातें क्लियर हुए हैं। ओके देवेंद्र, समझ में आया? तो ये सारी बातें आपको बढ़िया से समझ में आ गई होगी। अगला लेक्चर भी जरूर देखना, शुरुआत के लेक्चर ही बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं। अगर शुरुआत ही आपने उटपटांग कर दी, आज देखा कल नहीं देखा, फिर लापरवाही कर दी, फिर कुछ नहीं हो पाएगा। फिर आप ये मत कहना सर मेरा बैकलॉग है कैसे कवर करूं, ये तुम्हारे बैकलॉग कवर करने के लिए सारी Classes चलाई जा रही है। ओके हेलो बच्चों, welcome to Doubtnut. Doubtnut पर आप सभी बच्चों का बहुत बहुत स्वागत है। उम्मीद है आप सभी बच्चे अपने घरों पर एकदम स्वस्थ हैं, मस्त हैं और बढ़िया तरीके से अपने एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं। हेलो जी बच्चों, हेलो, गुड मॉर्निंग बेटा, good morning Sapna, good morning Mahak ji, good morning Yashi, कैसे हो बच्चों? आ जाइए, आप सभी बच्चों का बहुत बहुत स्वागत है बेटा एक बार फिर से। गुड मॉर्निंग बच्चा, गुड मॉर्निंग जी, good morning, welcome to Doubtnut. सभी बच्चों को फटाफट से क्लास के लिए बुला लो बच्चों। गुड इवनिंग बेटा, good good evening, good evening, good evening. आ जाओ सही बच्चे, आ जाओ फटाफट से। ओके, क्लास को शेयर कर दीजिए सब बच्चे। बेटा मैं एकदम बढ़िया हूं, एकदम मस्त हूं। सब बच्चे फटाफट से क्लास को शेयर कर दे अपने दोस्तों को। ओके, जिससे कि किसी को कोई प्रॉब्लम ना हो, कोई परेशानी ना हो, सब बच्चे बढ़िया से क्लास को देख सके, एक एक बात को बढ़िया से क्लियर कर सके। ओके, हाँ जी, आ जाओ भैया, आ जाओ।
आ जाइए आ जाइए आ जाइए, आप सभी बच्चों का बहुत बहुत स्वागत है। Okay, welcome to Doubtnut. Sir आपको अभी मॉर्निंग की याद आ रही है क्या? बच्चों क्या करूं यार, वो सेम शेड्यूल था ना आपके साथ। अच्छा एक मिनट, ये क्लास आपने शेयर कर दी सब बच्चों को। Good evening Rohit, good evening, good evening, good evening. हाँ जी भाई, हाँ जी, सब बच्चे क्लास को अच्छे से देख लें। एक्चुअली ये क्लास चल नहीं रही यार मेरे यार। अच्छा आपको क्लास अच्छे से दिखाई दे रही है, बहुत बढ़िया। एक्चुअली अभी तक मेरे घूम रही है वो क्लास, चल नहीं रही है। हाँ जी, तो बच्चों देखो ध्यान से, गुड इवनिंग जी बच्चों, गुड इवनिंग। आप सभी बच्चों का बहुत बहुत स्वागत है बेटा डाउटनट के इस मंच पर। ओके हाँ जी बेटा, बिल्कुल बिल्कुल बेटा, महा good evening, good evening Rohit, Jitendra Yadav, student Sapna ji, कैसे हो सब बच्चे? आ जाओ भैया आ जाओ, सब बच्चे फटाफट से क्लास को ज्वाइन कर लो, एक एक बात को बढ़िया से समझ लो ताकि आपको कोई दिक्कत ना हो, कोई परेशानी ना हो बच्चों। हेलो जी हेलो, जय खाटू श्याम बच्चा, जय खाटू श्याम। तो आइए बात करें बच्चों, आज हम बात करेंगे यहाँ पर कार्बनिक रसायन, Organic Chemistry का दूसरा लेक्चर। ठीक है, बहुत ही शानदार ये चैप्टर है बेटा, बहुत ही प्यारा चैप्टर है, आपको बढ़िया से ये चैप्टर पढ़ना है, एक एक बात को बढ़िया से क्लियर करते हुए आगे बढ़ना है। ओके सपना, गुड इवनिंग। अच्छा इवनिंग में क्यों कर दिया बेटा? बेटा इवनिंग में मैं यहाँ पर रात को साढ़े आठ बजे तक फ्री होता हूँ बेटा, तो फिर मॉर्निंग में सुबह सात बजे, फिर यहाँ से साढ़े आठ बजे, बहुत बड़ा शेड्यूल हो जाता है। ठीक है, ओके। आप स्कूल में सुबह सात बजे जाते हो और बारह बजे एक बजे आते हो तो भी आप इतना परेशान हो जाते होंगे ना। तो अब देखो आप बेटा, मैं एकदम बढ़िया हूँ, एकदम मस्त हूँ। ओके, पाँच चार बजे क्लास, पाँच बजे क्लास, छह बजे क्लास, सात बजे क्लास, कंटिन्यू क्लासेस है मेरी। ठीक है, ओके हाँ जी। तो चलिए आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़े बच्चा, बहुत बढ़िया। सर मैं तो ऐसे में बैठी हूँ, कहाँ, क्या बात है बच्चा, बहुत बढ़िया। ओके, मैं भी बेटा ऐसी में ही क्लास ले रहा हूँ, चिंता मत करो। ओके हाँ जी, तो आप सभी बच्चों का बहुत बहुत स्वागत है बेटा। आइए बात करें आज के लेक्चर में हम क्या करेंगे। बच्चों आज के लेक्चर में हम बात करने वाले हैं, ओके रेस जाता हूं तो क्लास देख नहीं पाता, ओके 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 ओके, बहुत बढ़िया। तो बच्चों आइए बात करें आज के लेक्चर में हम क्या करने वाले हैं। आज हम बात करने वाले हैं बेटा हाइड्रोकार्बन का प्रदर्शन। आज हम बात करने वाले हैं हाइड्रोकार्बन का प्रदर्शन, कि किसी हाइड्रोकार्बन का प्रदर्शन कैसे किया जाता है। हाइड्रोकार्बन का प्रदर्शन, रिप्रेजेंटेशन ऑफ हाइड्रोकार्बन। आज हम बात करेंगे बच्चा यहां पर रिप्रेजेंटेशन ऑफ हाइड्रोकार्बन, हाइड्रोकार्बन का प्रदर्शन कैसे किया जाता है। ओके बच्चा, क्लियर है Priyanka? Good morning, good evening बेटा, good evening, good evening, good evening. Sir मैं नेचुरल हवा ले रही हूँ, बहुत बढ़िया बेटा, बहुत बढ़िया। ओके बहुत ही बढ़िया बच्चों, बहुत ही बढ़िया। बुला लो भाई सही बच्चों को फटाफट से बुला लो और आ जाओ फटाफट से। रिद्धि जायसवाल, साक्षी, आ जाइए भैया, आ जाइए। आप सही बच्चे फटाफट से क्लास को ज्वाइन कर लें। ओके, क्लास चल नहीं रही है क्या ये बच्चा? यार ये क्लास चल क्यों नहीं रही है?
ओके, हाँ जी बच्चों आ जाइए, सब बच्चे क्लास ज्वाइन कर लो, फिर हम स्टार्ट करें। ओके, हम्म, क्लियर है बेटा प्रियंका जी, रिद्धि जायसवाल, बहुत बढ़िया, कोई बात नहीं, कोई लेट नहीं हुए बेटा, कोई लेट नहीं हुए। ओके, हाँ जी, तो चलिए बात करते हैं आज की क्लास में हम बात करेंगे यहाँ पर हाइड्रोकार्बन का रिप्रेजेंटेशन की कैसे इनका प्रदर्शन किया जाता है। जीनियस बाबू कैसे हो? ओके, तो बच्चों देखो ध्यान से आगे बढ़े। सबसे पहले एक दफा मैं अपने बारे में बता दूं, my name is Kamesh Kumar Jangid, your master teacher of chemistry. Okay, हाँ जी, तो बढ़िया से सारी बातें अच्छे से देखेंगे और सारी बातें क्लियर करेंगे। हेलो बच्चा, हेलो हुसैन, कैसे हो? हुसैन, ओके, हाँ जी, बंटू कैसे हो? तो चलिए आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं यहाँ पर आज के लेक्चर में हम क्या देखेंगे वो मैंने आपको बताया, हाइड्रोकार्बन का रिप्रेजेंटेशन। आइए आगे बढ़ते हैं। तो बच्चों देखो ध्यान से, सबसे पहले एक बारी हम रिवीजन कर लेते हैं यार, पिछले लेक्चर में हमने क्या देखा। बच्चों पहला लेक्चर था अपना इस चैप्टर का, पिछला लेक्चर, उसमें हमने ये देखा था कि कार्बनिक यौगिक क्या है। कार्बनिक यौगिक सबसे पहले बर्जिलियस ने ये बताया कि कार्बनिक यौगिकों का निर्माण अपने आप होता है, इनके पीछे कोई देवी शक्ति है, इनका निर्माण लैब में नहीं किया जा सकता, मानव के द्वारा इन्हें नहीं बनाया जा सकता। ओके, इनके पीछे कोई जैवीय शक्ति है या कोई देवीय शक्ति है जिनसे इनका निर्माण होता है। बहुत बढ़िया बच्चा, बहुत बढ़िया। ओहो यशी, वेरी गुड बच्चा, very good. Narottam, good evening. Okay, हाँ जी, तो बच्चों देखो ध्यान से, ये सारी बातें मैंने देखी, एक मतलब ये बातें मैंने आपको पढ़ाई और उसके बाद फिर मैंने आपको बताया था कि इसके बाद एक वैज्ञानिक आया था एफ वोहलर, उसने इस बात का खंडन किया कि नहीं, कार्बनिक यौगिक लैब में भी बनाए जा सकते हैं, और उसने पहला कार्बनिक यौगिक बनाया यूरिया, जो कि अमोनियम साइनेट से बनाया था, जो कि एक अकार्बनिक यौगिक है। तो प्रथम कार्बनिक यौगिक कौन सा है बेटा? यूरिया है, जो कि संश्लेषित किया गया, लैब में बनाया गया। प्रथम संश्लेषित कार्बनिक यौगिक है यूरिया। उसके बाद एसिटिक अम्ल, बहुत सारे यौगिक बनाए गए, ठीक है, ओके, लेकिन जो पहला होता है उसी का नाम होता है। क्लियर है बेटा श्वेता? ओके, फिर उसके बाद मैंने आपको बताया कि उसको फिर कार्बनिक यौगिकों की फिर नई परिभाषा दी गई जिसे हाइड्रोकार्बन कहा गया। हाइड्रोकार्बन क्या है? कार्बन और हाइड्रोजन से मिलकर बने हुए यौगिकों को हाइड्रोकार्बन कहा जाता है। इनके अलावा, कार्बन के अलावा ऑक्सीजन भी हो सकता है, सल्फर भी हो सकता है, नाइट्रोजन भी हो सकता है, ठीक है, ऐसे भी इनमें उपस्थित हो सकते हैं। क्लियर है बच्चा? ओके, हाँ, अब देखो ध्यान से, इतनी बातें ये हमारे पास हो चुकी है, एक एक बात को बढ़िया से हम समझ चुके हैं, एक एक बात को बढ़िया से हम जान चुके हैं। दैट्स इट। अब आगे बढ़ते हैं। फिर मैंने आपको बताया था कि हाइड्रोकार्बन का वर्गीकरण कैसे किया गया, अचक्रीय और चक्रीय। अचक्रीय के अंदर बच्चों हमने देखे थे एल्केन, एल्कीन, एल्काइन देखा था बच्चा, और चक्रीय के अंदर हमने देखा था समचक्रीय, विषम चक्रीय। समचक्रीय के अंदर भी एलिफेटिक, एरोमेटिक, विषम चक्रीय के अंदर भी एलिफेटिक, एरोमेटिक, ये हमने देखा। जैसे जैसे इनकी जरूरत हमें पड़ेगी वैसे वैसे हम इनको सीखते जाएंगे, बढ़िया से क्लियर करते जाएंगे। फिर उसके बाद मैंने आपको बताया था हाइड्रोकार्बन का प्रदर्शन। आइए जरा वहां से वापस से सारी चीजें क्लियर करें।
तो बेटा देखो ध्यान से, अब हम बात करेंगे हाइड्रोकार्बन का प्रदर्शन। हाइड्रोकार्बन का प्रदर्शन, हाँ जी, कि हाइड्रोकार्बन का प्रदर्शन कैसे किया जाता है, representation of hydrocarbon. Hello Shweta ji, कैसे हो बच्चा? तो हाइड्रोकार्बन को रिप्रेजेंट कैसे किया जा सकता है, क्या-क्या तरीके हैं जिनके जरिए हम हाइड्रोकार्बन को रिप्रेजेंट कर सकते हैं, आइए जरा उन तरीकों पर बात करें। तो मैंने आपको ये बताया था बच्चा पिछली क्लास में, there are several methods by which we can represent hydrocarbon, ठीक है ना। बहुत कुछ ऐसे तरीके हैं जिनके जरिए बच्चों हम हाइड्रोकार्बन को प्रदर्शित कर सकते हैं, ठीक। जैसे कि बच्चों उसके अंदर मैंने आपको पिछले क्लास में बताया था, पहला अणुसूत्र के द्वारा, अणुसूत्र के द्वारा, अणुसूत्र के द्वारा। अब अणुसूत्र के द्वारा कैसे रिप्रेजेंट किया जाता है, जैसे कि मान लीजिए बच्चा यहां पर मैंने आपको बताया कोई ब्यूटेन के बारे में बोला, मैंने आपको आपसे कहा ब्यूटेन, तो मैंने आपको बताया था ब्यूटेन क्या है, एक एल्केन है। हेलो जी बच्चा, हेलो, क्या सब बच्चों को आवाज आ रही है? ब्यूटेन एक एल्केन है और एल्केन का सूत्र क्या होता है, जितने कार्बन है उसके दुगने से दो ज्यादा हाइड्रोजन होंगे। तो ब्यूटेन में कितने, ब्यूट मतलब चार कार्बन और चार के दुगने आठ, आठ और दो दस, यह एक ब्यूटेन हो गया। तो यहां पर केवल मैंने अणुसूत्र दिखाया कि इसमें चार कार्बन है और दस हाइड्रोजन है, कैसे जुड़े हुए हैं कुछ नहीं पता। अब मैंने क्या किया, थोड़ा इसको और जूम किया, इसका संघनित अणुसूत्र, संघनित अणुसूत्र, संघनित अणुसूत्र द्वारा इनका प्रदर्शन भी हम कर सकते हैं। अब संघनित अणुसूत्र क्या कहता है कि थोड़ा इसको और जूम कर दो, इसमें कितने कार्बन है, चार कार्बन, एक दो तीन चार। अब बच्चा आपको यह पता होना चाहिए एक कार्बन चार बंध बनाता है, ओके, कार्बन चार बंध बनाता है बच्चा, ओके, हाँ जी बच्चों, थैंक यू बेटा, थैंक यू। एक कार्बन चार बंध बनाता है। अब यह कार्बन एक बंध तो इसके साथ बना रहा होगा, इसका मतलब बचे हुए तीन बंध, चार में से इसके तीन बंध हाइड्रोजन से पूरे हो रहे होंगे। तो यहां पर यह कार्बन तीन हाइड्रोजन से जुड़ा हुआ है, यह वाला कार्बन इधर भी कार्बन से जुड़ा हुआ है, इधर भी कार्बन से जुड़ा हुआ है, दो बंध बने हुए मतलब बचे हुए दो हाइड्रोजन से जुड़ रहे हैं। यह कार्बन बेटा इधर कार्बन, इधर कार्बन, यहां भी सी एच टू आ जाएगा, यह कार्बन एक तरफ जुड़ा हुआ है, यहां सी एच थ्री आ जाएगा, तो संघनित हो गया, ओके। अब अगला यहां पर मैंने आपको बताया था विस्तारित अणुसूत्र द्वारा प्रदर्शन, विस्तारित अणुसूत्र द्वारा
इनका रिप्रेजेंटेशन। विस्तारित अणुसूत्र में क्या होगा बच्चा? हाँ, विस्तारित में क्या करेंगे, अब हम इनके बीच के बंधों को ही बताएंगे। देखो यहां पर कार्बन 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 तो है, अब देखो यह कार्बन तीन हाइड्रोजन से जुड़ा हुआ है, एक दो तीन, इसका मतलब इस कार्बन इस कार्बन के बीच में एकल बंध है। यह कार्बन दो हाइड्रोजन से जुड़ा हुआ है, इसका मतलब इसके एक बंध तो इधर एक बंध इधर बन रहा है। यहां पर भी बच्चा सेम ऐसा ही सी एच टू आ जाएगा और यहां पर बेटा ये सी एच थ्री लास्ट में आ गया। क्या मेरी बात समझ में आ रही है? हाँ बिल्कुल बेटा, ये क्लास अभी जस्ट स्टार्ट हुई है, बिल्कुल अभी आप, आप जैसे आप पहुंचे ना वैसे ही मैं पहुंचा हूं बेटा इस क्लास में। ओके क्लियर प्रिया? और देखो लास्ट में बेटा होता है बंधन रेखा सूत्र द्वारा, बंधन रेखा सूत्र द्वारा, बंधन रेखा सूत्र द्वारा प्रदर्शन। बंधन रेखा, बंधन बेटा नाम से ही पता चल रहा है बेटा, बंधन, बंधन का मतलब बंद, केवल हम कार्बन परमाणुओं के बीच के बंध बताते हैं, केवल कार्बन परमाणुओं के बीच के बंध बनाते हैं। देखो एकल बंध, एकल बंध, एकल बंध, कार्बन तीन एकल, मतलब ये तीन एकल बंध है, एक दो तीन, बस ऐसे जिग जैग टेढ़े मेढ़े बनाएंगे, ऊपर नीचे ऊपर ऐसे। क्लियर है? तो यहां पर इनके जो कॉर्नर है, ये पहला कार्बन, ये दूसरा कार्बन, ये तीसरा कार्बन, ये चौथा कार्बन, ये ऐसे बताया जाएगा। क्लियर हुआ बच्चा? ओके, यहां पर यह कार्बन एक बंध बना रहा है इसके साथ, मतलब इसकी बची हुई तीन संयोजकताएं हाइड्रोजन के साथ पूरी हो रही है। यह कार्बन इधर भी कार्बन से, इधर भी कार्बन से जुड़ा हुआ है, इसका मतलब इसकी बची हुई दो संयोजकताएं हाइड्रोजन से पूरी हो रही है, हो रही है। क्लियर है बच्चा? क्योंकि इसका मतलब ऐसा ही, यहां पर क्या लिखा हुआ है, सी एच थ्री लिखा हुआ है, ऊपर क्या लिखा हुआ है, सी एच टू लिखा हुआ है। ये दो कार्बन के साथ जुड़ा हुआ है, अर्थात यहाँ क्या लिखा हुआ है, सी एच टू लिखा हुआ है, और यहाँ लिखा हुआ है सी एच थ्री। तो ऐसे बताया जाता है इनको। एम आई राइट? तो इस तरीके से बच्चों इनका प्रदर्शन किया जाता है, हाइड्रोकार्बन का प्रदर्शन किया जाता है। अजय जी ओके बेटा, ये चल रही है कक्षा ग्यारहवीं, ये चल रही है कक्षा ग्यारहवीं, ठीक है ना, जिसमें हम पढ़ रहे हैं कार्बनिक रसायन वाला चैप्टर। ओके, बहुत ही इंपॉर्टेंट चैप्टर है, बहुत ही प्यारा चैप्टर है, इसलिए क्यों ना इस चैप्टर को हम स्टार्ट करें, बढ़िया से पढ़ें, बहुत मजेदार चैप्टर है बच्चा ये। ओके सिद्धि, यस। तो ये बातें हमने देखी। अब देखो कुछ और क्वेश्चन करते हैं, कुछ और बातें बढ़िया बढ़िया सी हम देखते हैं और उनको सीखते हैं। ओके बच्चा, आइए आगे बढ़ते हैं। हाँ जी, तो देखो ध्यान से, हमारे पास अलग अलग यौगिक बनेंगे, हमारे पास कई प्रकार के यौगिक आएंगे बेटा। अब उन यौगिकों को हम किस प्रकार से समझते हैं, आइए जरा बात करें। देखो यहां पर मैं क्या लूंगा, यहां पर मैंने लिया बेटा, यहां पर संघनित सूत्र, संघनित सूत्र, उस संघनित सूत्र को मैं बंधन रेखा सूत्र में कन्वर्ट करूंगा।
बंधन रेखा सूत्र। बंधन रेखा सूत्र का मतलब केवल परमाणुओं के बीच के बंध को बताना है। हाँ जी, जैसे कि देखो ध्यान से, मान लीजिए कहीं पर लिखा हुआ है C H three C H two C H two C H two C H two, यहां लिखा हुआ है सी एल, ऐसा लिखा हुआ है, ठीक है। तो इसमें देखो कितने कार्बन है, one two three four five, ठीक है, पांच कार्बन है। अब पांच कार्बन है तो आपको ये दिमाग लगाना पड़ेगा कि यार ये पांच कार्बन है, एक दो तीन चार पांच, तो पांच कार्बन ऐसे बना देंगे, एक दो तीन चार पांच, बन गए पांच कार्बन। देखो one two three four five, इससे जुड़ा हुआ है सी एल, एक जुड़ा हुआ है इससे सी एल, यहां सी एल जोड़ दिया, ठीक है, बाकी कुछ करना ही नहीं है। शान कुरैशी, क्लियर हुआ बच्चा? ओके, और बाकी हाइड्रोजन तो अंडरस्टैंड है ही सही, जहां पर बाकी जो बची हुई संयोजकताएं हाइड्रोजन से संतुष्ट कर दी जाएगी। ओके क्लियर, बहुत बढ़िया। अब देखो कहीं पर ऐसा लिखा हुआ है सी एच थ्री, यहां लिखा हुआ है बेटा सी एच और इसके ब्रैकेट में लिखा हुआ है C H three. Okay, C H three C H C H three, फिर यहां लिखा हुआ है बेटा सी एच, यहां लिखा हुआ है C H three whole twice. इसका मतलब समझिए जरा। हेलो पूजा, कैसे हो बेटा? आपका न, आपसे नहीं कोई दूजा, आपसा नहीं कोई दूजा। देखो ध्यान से, एक दो कार्बन, ध्यान से देखिए, पहले इसको, पहले इसको सही तरीके से देखो, एक दो, इसी सी एच से जुड़ा हुआ है C H three, C H three C H, इससे जुड़ा हुआ है सी एच थ्री, मतलब इसको ऐसे भी लिख सकते हैं हम सी एच थ्री, फिर यहां पर एकल बंदा जाएगा सी एच, इसी से जुड़ा हुआ है सी एच थ्री, फिर यहां पर ये सी एच। ओके क्लियर है, इसके दोनों के दोनों बंद यहां पे जुड़ गए सी एच थ्री के साथ, सी एच थ्री के साथ। ओके हाँ जी श्वेता। अब देखो बेटा, एक दो तीन चार कार्बन है, एक दो तीन चार हो गए, एक दो नंबर से एक सी एच थ्री जुड़ा हुआ है, ये जोड़ दिया, तीन नंबर से एक और सी एच थ्री जुड़ा हुआ है, ये जोड़ दिया। क्या बुराई है बताओ बच्चा, क्या ये बात समझ में आ रही? इसको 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 तीनों को एक ही पढ़ सकते हैं हम। हेलो मुस्कान, कैसे हो? हेलो जी अमीषा पटेल, कैसे हो बेटा? देखो ध्यान से, इसको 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 एक ही जैसा पढ़ेंगे। देखो इस सी एच से जुड़ा हुआ है सी एच थ्री, ये लटका दिया नीचे। इस सी एच से जुड़े हुए थे C H three whole twice, twice का मतलब है दो, तो हमने ऐसा लिख दिया। ओके देखो ध्यान से, C H three C H C H three C H C H three whole twice.
ओके, तो यहां पर ये सी एच थ्री था ना, इससे जुड़ा हुआ है, जिसके आगे लिखा हुआ है ना उससे जुड़ा हुआ है, इसके आगे लिखा हुआ है इससे जुड़ा हुआ है। ओके, इस सी एच के आगे लिखे हुए दो सी एच थ्री जुड़े हुए हैं, इसी कार्बन से जुड़े हुए हैं, इसी कार्बन से, ये भी इससे, ये भी इससे जुड़ गया। क्लियर है? अगला देखो उदाहरण, धीरे धीरे सीखोगे बेटा। यहां लिखा हुआ है सी एच थ्री, यहां लिखा हुआ है सी एच, यहां लिखा हुआ है सी एल। ओके, आएगा, धीरे धीरे आएगा, धीरे धीरे आएगा। आज यहां लिखा हुआ है C H three whole thrice. अब देखो ध्यान से बेटा, कल से ही हुई है शाम को, ये कल से क्या परसों से। अब ये ऐसा लिखा हुआ है, तो देखो ध्यान से इसको ऐसे लिख सकते हैं हम, यह सी एच थ्री, यह सी एच, इससे जुड़ा हुआ है सी एल, है ना, क्योंकि कार्बन कार्बन की चेन बनेगी, क्लोरीन बीच में कहां से आएगा, उस साइड में आ जाएगा। ठीक है, ये सी एच इस कार्बन से जुड़ा हुआ है, जिससे क्या जुड़े हुए हैं, तीन सी एच थ्री जुड़े हुए हैं, तीन C H three, one two three. क्या ये बात समझ में आ रही है बच्चा? क्लियर है? ओके, बताओ इसको। हाँ जी बच्चों, क्लियर है? हाँ, तो यहां पर ये बातें देखिए बेटा, एक एक बात आपको बढ़िया से समझ में आएगी, एक एक बात बढ़िया से क्लियर होगी। ठीक है, हेलो जी, हेलो हेलो श्वेता, समझ में आ गया कैसे हमने किया? एक एक बात को ध्यान से देखो। तो यहां पर जो लिखा हुआ है उसको इस तरीके से क्लियर कर देंगे हम। ओके बच्चों, ठीक है। यशी देख लो बच्चा, देख लो, कहीं पर कोई दिक्कत हो आपको बता देना। हाँ बेटा, शान कुरैशी, तो ऐसा लिखो या ऐसा लिखो, बात एक ही है। अब देखो one two three four, four carbon है, वन टू थ्री फोर बना दिया। दूसरे नंबर पे जुड़ा हुआ है सी एल, तो यहां पे बना दिया सी एल, ऐसे लगाना है। ठीक है, त्रिभुज के कॉर्नर के रूप में जोड़ना है इनको, त्रिभुज के कॉर्नर के रूप में। ठीक है, और इस कार्बन एक दो तीन, तीन नंबर पे दो सी एच थ्री जुड़े हुए हैं, एक तो जुड़ा ही हुआ है, ये एक और ये दो, ऐसे जोड़ दो। क्या दिक्कत है? समझ में आया? समझ में आया बेटा? इसको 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 ऐसा लिखो या ऐसा लिखो या ऐसा लिखो, बात एक ही है। समझ में आया? क्लियर है? वेरी गुड, बहुत ही बढ़िया। अगला देखो, है ना, यहां लिखा हुआ है सी एच टू, यहां लिखा हुआ है सी एच टू, फिर लिखा हुआ है सी, फिर लिखा हुआ है सी एच टू।
C H two C C H two. क्या करें अब इसका, अचार डालें। देखो तीन कार्बन है, एक दो तीन, इस कार्बन से क्या जुड़े हुए हैं, दो हाइड्रोजन, दो हाइड्रोजन जोड़ दो, एक दो, ठीक है। इस वाले कार्बन से दो हाइड्रोजन जोड़ दो, बहुत बढ़िया, एक दो। अब देखो इस कार्बन को कितने बंध बनाने हैं अभी, दो, इसको कितने बनाने हैं, दो, इसको कितने बनाने हैं, चार, दो इधर से बना दो, दो उधर से बना दो। क्लियर हुआ? ओके, गुड इवनिंग बेटा इशिका। हाँ जी बेटा, बिल्कुल बेटा, मैं हूं निखिल दुबे। ओके, समझ आया सब बच्चों को? अरे इससे ये कैसे बनाया, ये कार्बन है, इससे दो हाइड्रोजन जोड़ दिए, ये वाला कार्बन था, इससे भी दो हाइड्रोजन जोड़ने थे। अब कार्बन कितने बंध बनाता है बेटा, चार बंध बनाता है। इसके दो बंध बच रहे थे, इससे बना दिए, इसके भी दो बंध बच रहे थे, इसके बना दिए, बीच वाले का भी स्टक पूरा हो गया। अब देखो ध्यान से, इसको उसमें कैसे कन्वर्ट करें, एक दो तीन कार्बन है, तो देखो ध्यान से, एक दो तीन, एक दो तीन हो गया, पहला और दूसरा डबल बॉन्ड के द्वारा जुड़ा हुआ है, तो ये और ये डबल बॉन्ड के द्वारा जुड़े हुए हैं। देखो ध्यान से, इसको आप ऐसे ही बना सकते हो, ये और ये, या फिर ऐसे सिंपल बना दो। सर हम लोगों को भी बनाने का मौका दीजिए। बिल्कुल बेटा श्वेता, आपको भी बनाने का मौका दूंगा मैं, जरा देखो, रुको जरा, सब्र करो, अभी देंगे बेटा मौका आपको भी, ठीक है। हाँ जी, यहां भी डबल बॉन्ड और यहां भी डबल बॉन्ड, ये डबल बॉन्ड और ये यार, हम्म, यहाँ पे भी एक निशान लग गया एक्स्ट्रा, एक निशान यहाँ लग गया, ये डबल बॉन्ड आ गया बेटा और ये डबल बॉन्ड आ गया, खत्म बात, मामला खत्म। ओके हाँ जी, तो अब देखो ध्यान से, क्लियर हो गया। अब चलो आपको मौका देता हूं, है ना, बढ़िया से मौका दूंगा, मौका मौका। अगला क्वेश्चन, यहां लिखा हुआ है बेटा सी एच थ्री, ठीक है, यहां लिखा हुआ है सी एच टू, यहां लिखा हुआ है सी एच बी आर, और फिर लिखा हुआ है बेटा, अम, ओ एच, ओके, ये लिखा हुआ है, इसको करो हल। अगला लिखा हुआ है C H three, C H two, ठीक है, यहां लिखा हुआ है C H double bond C H single bond C C H two C H three, यहां लिखा हुआ है C H two C H three, ठीक है, और यहां पर सी एच थ्री लिखा हुआ है, ठीक है, और यहां पर बी आर लगा हुआ है, ओके, इनके बंधन रेखा सूत्र बनाओ, इसका और इसका बंधन रेखा सूत्र बनाओ। बताओ बच्चा कैसे बनाएंगे? बेटा अब इनके नामकरण नहीं कर रहे हैं अभी हम, अभी इनके नामकरण नहीं कर रहे हैं। नामकरण की जब जरूरत पड़ेगी तो मैं करवाऊंगा, टेंशन ना लो। अभी आपको नामकरण नहीं करना है, आपको सीखना है बस कैसे इनके बंधन रेखा सूत्र बनाए जाते हैं। क्लियर है बच्चा? आपको यह प्रैक्टिस करनी है अभी। अब देखो वन टू थ्री, कार्बन कितने बेटा? थ्री है। बिल्कुल बेटा कोमल जी, आपके कोमल कोमल मैसेज मेरे पास पहुंच रहे हैं। वन टू थ्री, कितने कार्बन है बच्चा? थ्री कार्बन है। कैसे बनाएंगे? वन टू थ्री, कॉर्नर, ये एक कार्बन, ये दूसरा कार्बन, ये तीसरा कार्बन। ओके, इस कार्बन से कुछ नहीं जुड़ा हुआ, यहां सी एच टू, यहां क्या जुड़ा हुआ है? सी एच, इससे जुड़ा हुआ है एक ब्रोमीन और एक ओ एच, तो एक ब्रोमीन जोड़ दो इससे और एक ओ एच जोड़ दो, खत्म बात। कितना आसान है। श्वेता जी समझ पा रहे हो बेटा मेरी बातों को? बाकी हाइड्रोजन बताने की जरूरत है ही नहीं बेटा कार्बन से। इस ऑक्सीजन का हाइड्रोजन बताएंगे, इस कार्बन से कितने हाइड्रोजन जुड़े हुए हैं वो बताने की जरूरत नहीं है, इससे बताने की जरूरत नहीं है। पढ़ा रहा हूं मैं शुरुआत से बढ़िया से। ओके, अब देखो इसको देखो, हाँ इसमें थोड़ा बड़ी संरचना थी इसलिए मैंने थोड़ा खोल के लिख दिया, वरना आप परेशान हो जाते हैं। ओके सर, हम लोग भी अपने से बनाए, बिल्कुल बेटा बना सकते हो, बस संयोजकताओं का ध्यान रखना। कार्बन की संयोजकता चार ही होती है, न कम होती है न ज्यादा होती है, इस बात का ध्यान रखना। ओके हाँ जी, one two three four five six seven, one two three four five six seven, हो गए सात कार्बन हो गए। अब देखो ध्यान से, एक दो तीन, तीन नंबर पे सी एच थ्री, एक दो तीन, तीन नंबर पे सी एच थ्री, फिर यहां लगा हुआ है डबल बॉन्ड, ये लग गया डबल बॉन्ड, ठीक है, आ, उसी पे जुड़ा हुआ है बी आर, ये जोड़ दिया बी आर. फिर बेटा अगले वाले पे C H two C H three, अगले वाले पे C H two C H three, ऐसे ही एक और C H two C H three लगा दिया। क्या दिक्कत है? तो ऐसे बनाओ या ऐसे बनाओ, बात एक ही है। देखो ज्यादा आसान क्या लग रहा है, ये लग रहा है ना कितना आसान, ये कितना कचरा लिखा हुआ है, ये कितना सिंपल है प्यारा, डंडे डंडे बना दिए, काम खत्म हो गया। क्लियर है बच्चा? क्या एक एक बात समझ में आ रही है? बहुत आसान है, बहुत ही सिंपल है। चलो जी, अच्छा मैं एक सिंपल सा क्वेश्चन देता हूं आपको, आप तो ये बता दो इसको कैसे बनाएंगे। C H two double bond C H two, इसे कैसे बनाएंगे? हाँ जी बताओ बेटा कैसे बनाएंगे। इनको सीखो बेटा, क्योंकि पता है जब बच्चे पेड कोर्स में इनको पढ़ते हैं ना, उनको हवा नहीं लगती है। क्यों नहीं लगती? क्योंकि वो सीखते नहीं है बढ़िया से। मैं चाहता हूं आप बढ़िया से सीखें इनको, ओके, ताकि आपको बढ़िया से हवा लगे। कोई एसी की हवा ले रहा है, कोई नेचुरल हवा ले रहा है, Chemistry कोई हवा ही नहीं ले रहा है, तो फिर दिक्कत आ जाएगी। ओके बच्चा, हाँ जी, तो बताओ इसको कैसे बनाएंगे? C H two double bond C H two, हाँ बहुत बढ़िया, ये एक डंडा, ये दूसरा डंडा, बस खत्म बात, दो डंडे। अरे यार ये डंडे सही नहीं बने, ये और ये, बस ऐसे बताएंगे और कुछ नहीं करना। जिसने ऐसे बनाया है सही है। इधर कार्बन लिखा हुआ है, इधर कार्बन लिखा हुआ है, इस कार्बन ने इस कार्बन के साथ डबल बॉन्ड बना रखा है, बहुत बढ़िया, ठीक है। तो यहां पर बची हुई दो बंद हाइड्रोजन से पूरे हो रहे हैं, बचे हुए दो बंद हाइड्रोजन से पूरे हो रहे हैं, उनको बताने की जरूरत नहीं है। क्लियर है बेटा रोहित? ऐसे बना देंगे। अब देखो ध्यान से अगला, मान लो यहां लिखा ना है आपको C two H two, C two H two को कैसे बनाएंगे, सी टू एच टू को कैसे बनाएंगे, सी टू एच टू को बना के बताओ जरा, सी टू एच टू को बना के बताओ बेटा जरा। सी टू एच टू ये एथीन है, सी टू एच फोर उसको बनाओ। सी टू एच टू को कैसे बनाओगे? ओके रोहित, ये छोटी छोटी चीजें ना बेटा आपको बहुत बढ़िया फायदा देगी, वरना ना बहुत के डाउट रहते हैं ये सर कैसे बनाए कैसे बनाए, सर हमें तो नहीं आता। अरे दो कार्बन है यार, एक हाइड्रोजन इसके साथ जोड़, एक हाइड्रोजन इसके साथ जोड़, कितने बंद बने बीच, कितने बंद इसके बच रहे हैं, तीन, आपस में जोड़ दे। तो क्या करना है, एक डंडा, दो डंडा, तीन डंडा, खत्म बात। ठीक है, तो इसको ऐसे बना सकते हैं, तीन डंडे लगा दो बस खत्म, तीन डंडे लगा दो सीधे सीधे, वो तीनों डंडे, इधर भी कार्बन उधर भी कार्बन। क्लियर है बच्चा? तो यहां पर आप अच्छे से सारी बातों को क्लियर कर सकते हैं। तो संघनित सूत्र से या विस्तारित सूत्र से क्या बंधन रेखा सूत्र बना सकते हो बेटा? बहुत ही आसानी से बना सकते हो। ओके क्लियर है? चलो आगे बढ़ते हैं और करते हैं। अब देखो ध्यान से आगे बढ़ते हैं। हाँ अब देखो नवा, यहां लिखा हुआ है सी एच टू, फिर सी एच डबल बॉन्ड, यहां लिखा हुआ है बच्चा C H double bond C H two. इसको बताओ, बहुत आसान है। हाँ जी, अब उल्टा करते हैं, है ना, इसका संघनित रूप बनाना है, ट्राई करो। और यहां कहीं पे मैंने एक डबल बॉन्ड लगा दिया, हाँ अब बनाओ इसका, तो इसका तो बंधन रेखा सूत्र, इसका संघनित ऐसा बनाओ, ट्राई करो। जितना ट्राई करोगे ना उतना ज्यादा तुम सीखोगे, ठीक है। वरना पेपर में तो ऐसे ही आता है बच्चा, पेपर में तो ऐसे ही आता है, हवा नहीं लगेगी फिर, हवा लगनी चाहिए अपने को, है ना, गर्मियों का टाइम है बेटा, हवा लगनी चाहिए।
हम्म, बताओ कैसे करेंगे, बोलो जी बोलो। एक एक बात आपको बढ़िया से समझ में आनी चाहिए, एक एक बात बढ़िया से क्लियर होनी चाहिए। देखो ध्यान से, एक दो तीन चार कार्बन है सर, वन टू थ्री फोर, चार कार्बन, यहां डबल बॉन्ड, फिर एक छोड़ के डबल बॉन्ड, पहले दूसरे के बीच में डबल बॉन्ड, फिर तीसरे चौथे के बीच में डबल बॉन्ड, ऐसे बन गया। क्लियर है? अब देखो ध्यान से, यहां पर, यहां एक दो तीन चार पांच छह कार्बन, देखो ध्यान से, एक दो तीन चार पांच छह कार्बन हो गए। इधर ये कार्बन एक दो तीन कार्बन, एक दो तीन कार्बन हो गया। इधर एक दो तीन चार, एक दो तीन चार, इधर एक कार्बन, ऊपर दो कार्बन, एक दो कार्बन, इन दोनों के बीच में डबल बॉन्ड, इन दोनों के बीच में डबल बॉन्ड, और यहां पर एक और कार्बन। हुआ कि नहीं हुआ? अब बची हुई संयोजकता इनकी हाइड्रोजन संतुष्ट करवा दो। अब देखो जितेंद्र बाबू, हर एक कार्बन को पकड़ो, इस कार्बन को पकड़ो, है ना, इस कार्बन ने कितने बंध बना रखे हैं? एक, तो बचे तीन बंध हाइड्रोजन के साथ। इसने कितने बंध बना रखे हैं? तीन, तो यहाँ एच आ जाएगा। इसने कितने बंध बना रखे हैं? एक दो तीन चार, कोई हाइड्रोजन नहीं आएगा। इसने कितने बंध बनाए? एक, तो यहाँ तीन हाइड्रोजन आ जाएंगे। इसने कितने बंध बना रखे हैं? चार, कोई हाइड्रोजन नहीं आएगा। इसने भी चार बंध, यहाँ पे कितने बंध बन रहे? दो, तो यहाँ दो हाइड्रोजन आ गए, यहाँ पे तीन हाइड्रोजन आ गए। समझ आ रहा है? ओके, इस कार्बन ने कितने बंध बना रखे? एक दो, बचे दो हाइड्रोजन लग जाएंगे। इसने कितने बंध बना रखे? एक दो तीन, यहाँ एक हाइड्रोजन आ जाएगा। ओके सर, ये कंफ्यूजन हो रहा है? नहीं हो रहा है बेटा, बहुत आसान है, मैं बहुत ही आसानी से पढ़ा रहा हूं बच्चा, बहुत ही आसानी से। आप प्रैक्टिस करो, धीरे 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 सीखेंगे हम, है ना। ऐसा नहीं है कि मैं एक ही बार में आपको बोल दूंगा, एक उदाहरण दूंगा कि हाँ हो गया, सिखाऊंगा मैं, टेंशन ना लो। ओके, ये कार्बन कितने बंध बना रहा है? चार, एक दो तीन चार, कोई बंद, कोई हाइड्रोजन नहीं आएगा। ये कार्बन ने कितने बंध बनाए? एक, तो बचे हुए तीन हाइड्रोजन से पूरे कर दो, ठीक है, हाँ है ना। अब देखो ये वाला कार्बन एक ही बंध बना रहा है, तो यहाँ तीन हाइड्रोजन लग रहे होंगे, यहाँ पे भी तीन हाइड्रोजन लग रहे होंगे, यहाँ पर भी तीन हाइड्रोजन लग रहे होंगे। यह कार्बन एक दो तीन और एक यहाँ चौथा हाइड्रोजन लग जाएगा। ये कितने बना रहा है? एक दो, तो दो हाइड्रोजन लग जाएंगे। ओहो देखो ये कितना आसान था, ये कितना अजीब लग रहा है ना, कितना खटाखट हो गया था ये। ओके, कितना सिंपल है बेटा। तो बंधन रेखा से इसमें कन्वर्जन, इससे इसमें कन्वर्जन, ये आना चाहिए आपको। ओके बच्चा, समझ में आया? मेरा सेम है, बिल्कुल क्लियर है बच्चा। अब देखो और करते हैं और बनाते हैं। अगला देखो, हटा दूं मैं इसको, हटा दूं, देखो आप और सीखोगे धीरे धीरे। अगला क्योंकि तुम जब पेड कोर्स में पढ़ोगे तो मैं ही तो पढ़ाऊंगा वहां पर, ठीक है ना। और फिर तुम वहां बोलोगे सर मुझे समझ नहीं आया, तो मुझे यहीं पर आपके डाउट दूर करने हैं ना बच्चा। अब देखो ध्यान से, ये कोई ऐसा यौगिक है। अब बताओ इसके बारे में बात करते हैं, है ना। हुसैन बहुत बढ़िया बच्चा, बहुत बढ़िया। मुस्कान ये बहुत कंफ्यूजन वाला था, धीरे धीरे सब समझ में आएगा बेटा, धीरे धीरे सब समझ में आएगा। भले हम इनके IUPAC नामकरण नहीं पढ़ेंगे, इतने बड़े यौगिकों के IUPAC नामकरण नहीं आते हैं, लेकिन हमें आना चाहिए, ठीक है। एक यौगिक ये, ये बना दिया मैंने, हाँ आना चाहिए हमें। अब देखो ध्यान से, इसमें ओहो सर ये क्या बना दिया, आफत ही आफत है। अच्छा मुझे बताओ, अच्छा मुझे बताओ, मुख्य कार्बन श्रृंखला जो बनाते हैं ना बेटा IUPAC के अंदर, मुख्य कार्बन श्रृंखला से इतना बड़ा, बिल्कुल बेटा क्या दिक्कत है इसमें। अच्छा मुझे इसमें बताओ मुख्य कार्बन श्रृंखला में कितने कार्बन है। देखो मैं आपसे एक सिंपल सा क्वेश्चन पूछ रहा हूं, है ना। IUPAC नामकरण करते तो मुख्य कार्बन श्रृंखला का चुनाव करते हैं, इसमें कितने कार्बन है टोटल, ये गिन के बताओ, कार्बन गिन के बताओ मुझे। तो पहले ये कर लो, पहले कार्बन गिन के बताओ कितने कार्बन है इसमें, कार्बन गिनकर बताओ बेटा कितने कार्बन है, ठीक है। छह, छह कार्बन इसमें। हाँ जी बेटा जल्दी बताओ। ओके छह। बाकी बच्चे भी जवाब दो भैया। कान इतनी ल-, सबसे लंबी चेन होती है, बहुत लंबी चेन होती है बेटा, इससे बड़ी होती है। ग्यारह, पंद्रह कार्बन। अरे भाई एक के छह आ रहे हैं, एक के ग्यारह आ रहे हैं, एक के पंद्रह, एक के बारह, ओ, ऐसे कैसे है बेटा? देखो ध्यान से, इसमें कितने कार्बन है जरा देखो, गौर करना है ना। ये एक, दो, तीन, चार, पांच, छ, सात, आठ, नौ, दस, ग्यारह, बारह, एक ये तेरह और एक ये चौदह। किसी का भी सही नहीं है, किसी का भी सही नहीं है।
बीस। अब गिनने नहीं आते मुख्य कार्बन, इस लाइन में बता रहा हूं ना कितने कार्बन है, कोई बीस बता रहा है, कोई छह ही बता रहा है। ओहो चौदह है ना, ये भी तो एक कार्बन है, देखो ना ध्यान से, यहां पर इसमें कितने कार्बन थे, एक कार्बन इधर था, एक कार्बन इधर था, ट्रिपल बॉन्ड में है ना, ट्रिपल बॉन्ड में दो कार्बन होंगे ना अगल बगल, नहीं होंगे क्या? एक कार्बन यहां था, एक कार्बन यहां था, तो देखो ना वही तो, एक कार्बन यहां है, एक कार्बन यहां है। ओके, चौदह कार्बन है, अब तो कोई दिक्कत नहीं आएगी। चौदह कार्बन बना दो मजे में, ठीक है ना, एक दो चौदह कार्बन बना दो, ठीक है, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह बारह तेरह चौदह बन गए। ऐसे मैंने संरचना, ऐसे रफली रफली संरचना बना रहा हूं बेटा, देखो ध्यान से। दो नंबर पे क्या जुड़ा हुआ है, एक और कार्बन जुड़ा हुआ है, ठीक है ना। यहाँ पर एक दो तीन चार पांच नंबर पे जुड़ा हुआ है, एक दो तीन चार पांच, पांच नंबर पे बी आर जुड़ा हुआ है, ऊपर जोड़ो या नीचे जोड़ो कोई दिक्कत नहीं। छह पे एनओ टू जुड़ा हुआ है, छह पे एनओ टू जुड़ा हुआ है, कहीं भी जोड़ दो, ठीक है ना। और छह और सात के बीच में डबल बॉन्ड है, फिर एकांतर क्रम में फिर डबल बॉन्ड है, फिर एकांतर क्रम में फिर डबल बॉन्ड है, फिर यहाँ पर बच्चा ये एक दो तीन, एक दो तीन, फिर इन दोनों के बीच में ट्रिपल बॉन्ड है। ओके, हाँ जी, ओके बेटा, ये हो जाएगा। अब बाकी तो बंद आपको हाइड्रोजन से पूरा करना है, बाकी बंद तो हाइड्रोजन से पूरे करने हैं, क्या ये दिक्कत है ना, बाकी बंद तो हाइड्रोजन से पूरे करने हैं आपको। ओके, और यहां डबल बॉन्ड है, एक दो, तीसरे और चौथे के बीच में डबल बॉन्ड है, यहां डबल बॉन्ड है। ओके, और NO2 वाले पे डबल बॉन्ड था ही सही, फिर अल्टरनेट, फिर अल्टरनेट, एक दो तीन अल्टरनेट डबल बॉन्ड थे। इस तरीके से ये क्लियर हो जाएगा। ये देखो, ये तो बहुत सिंपल है, एक दो तीन चार कार्बन, एक दो तीन चार, यहाँ ऑक्सीजन आ गया, यहाँ डबल बॉन्ड है, यहाँ डबल बॉन्ड है। कार्बन चार बंद बनाता है, इसने तीन बनाए, यहाँ एच आ जाएगा, यहाँ एच आ जाएगा, यहाँ एच आ जाएगा, यहाँ एच आ जाएगा, खत्म बात। तो ये और ये सेम है। ओके बच्चों, तो इस तरीके से आपको ये आना चाहिए, है ना, आना चाहिए बच्चा। ओके, हेलो बच्चों, welcome to Doubtnut. Doubtnut पर आप सभी बच्चों का बहुत बहुत स्वागत है। उम्मीद है आप सभी बच्चे अपने घरों पर एकदम स्वस्थ हैं बच्चों, एकदम बढ़िया हैं और बढ़िया तरीके से अपने एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं। ओके, तो एक बार फिर से आप सभी बच्चों का बहुत बहुत स्वागत है बेटा। हेलो जी यशी, हेलो बेटा रोहित, महक, सोनाली जी, कैसे हो? Resham Patel, good evening, good evening बच्चों, गुड इवनिंग दीपिका जी, कैसे हो बच्चा? Hello Yashi, Sonali, good evening बच्चा। आप सभी बच्चों का बहुत बहुत स्वागत है। हेलो अरुण, अरुण कृष्णा जी, हेलो बच्चा। अच्छा आप न्यू हैं बेटा मेरी क्लास में, ओके, तो बहुत बढ़िया बच्चा, आपका भी बहुत बहुत स्वागत है। जय खाटू श्याम बेटा, जय खाटू श्याम।
बहुत बढ़िया बच्चा, बहुत बढ़िया रोहित यादव, रेशम पटेल, बेटा मैं एकदम बढ़िया हूं, एकदम मस्त हूं। ओके, तो सब बच्चे फटाफट से भैया क्लास ज्वाइन कर लो और उम्मीद है आपने ये क्लास पहले से ही शेयर कर दी होगी। अच्छा, कल आप क्यों नहीं आए थे बच्चा? कल मेरी पेड बैच में क्लास थी यार, शाम को लाइव इंटरेक्शन था तो वो मैंने लिया था। ओके, इस वजह से मैं कल आपकी क्लास नहीं ले पाया था। ओके, बाकी तो और कोई दिक्कत नहीं है, डेली क्लास होगी बेटा। ये क्लास बच्चा कक्षा ग्यारहवीं वाले बच्चों के लिए, आप कोई भी क्लास है अच्छे से आप इसको देख सकते हैं। ओके, हाँ जी, सब बच्चे इस क्लास को देख सकते हैं। हाँ जी, आपने इंस्टाग्राम पर मैसेज किया था, फिर मैंने उसका रिप्लाई भी तो किया था बच्चा अभी। हाँ, बहुत बढ़िया बच्चा, बहुत बढ़िया। Hello Prachi, hello UP, hello जी शिवानी जी, आप सभी बच्चों का बहुत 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 सारा स्वागत है। ओके, हाँ, तो चलिए आगे बढ़ते हैं और आज हम बात करेंगे कार्बनिक रसायन, Organic Chemistry वाला चैप्टर, कुछ आधारभूत सिद्धांत एवं तकनीकी का लेक्चर नंबर थर्ड। आज हम देखेंगे बच्चों इस चैप्टर का थर्ड लेक्चर, बहुत ही खास है ये। ओके, तो आज के लेक्चर में भी हम क्या जानेंगे बच्चों? आज के लेक्चर में वैसे तो हम ये जानेंगे कि हाइड्रोकार्बन का नामकरण क्या होता है, हाइड्रोकार्बन, ठीक है, अभी बस मैं इतना ही लिखूंगा, हाइड्रोकार्बन। इसी के बारे में सारी बातें क्लियर करेंगे, इसी के बारे में चर्चा करेंगे बढ़िया से, हाइड्रोकार्बन का नामकरण कैसे करते हैं, सारी बातें हम इसी में देखेंगे बच्चों। ओके, अच्छा सर मैं कल स्कूल जाऊंगी, स्कूल से कॉल आया था। बहुत बढ़िया बच्चा, बहुत ही बढ़िया बात है, तो अच्छी बात है, इसलिए तो मैंने मॉर्निंग वाली क्लास इवनिंग में शिफ्ट करवा ली ताकि आपका स्कूल अफेक्ट ना हो। ओके, क्योंकि बहुत सारे बच्चे स्कूल जाएंगे तो उनकी स्कूलिंग खराब होएगी, सुबह क्लास देखूं कि स्कूल जाऊं, कोई काम ढंग से नहीं कर पाओगे आप, ठीक है, तो इस वजह से कि क्यों ना क्लासेस शाम को हम शिफ्ट कर लें। ओके बच्चा, गीतांशु आपका भी बहुत बहुत स्वागत है बेटा। सर आप क्या करोगे, आप क्या करोगे बेटा? पढ़ेंगे अपन, पढ़ाऊंगा मैं और क्या करूंगा। ओके, हवन करेंगे, हवन करेंगे, क्लियर है, पढ़ेंगे अपन। हाँ जी, तो बच्चों देखो ध्यान से आगे बढ़े, आगे बढ़े। सबसे पहले बच्चों एक दफा मैं आपको अपने बारे में बता देता हूं, जैसा कि आपको पहले से ही पता है यार, क्या ही बताना, फिर ही बता देता हूं। My name is Kamesh Kumar Jangid, your master teacher of chemistry. Okay, और बच्चा मैं एक्स कोटा फैकल्टी रह चुका हूं, कोटा के इंस्टीट्यूट्स में मैंने आपको मैंने पढ़ाया हुआ है और अब मैं मिल रहा हूं आपसे इस डाउटनट प्लेटफॉर्म के जरिए। ओके, बहुत बढ़िया बच्चा। सर मैं स्कूल में मोबाइल ले गया था, वाह बहुत बढ़िया बच्चा। फिर तो क्या हुआ, कुछ बोला नहीं बोला टीचर ने? कोई बात नहीं, आजकल तो ले जाने लग गए हैं बच्चे, कोई दिक्कत नहीं है। ओके, हाँ जी, तो चलिए अब बढ़ते हैं बच्चों आगे और बात करते हैं आज के बारे में कि आज हम क्या करने वाले हैं। You are so handsome man, ओहो थैंक यू बच्चा, थैंक यू, थैंक यू बेटा। ओके, तो चलिए बात करते हैं यहां पर। सबसे पहले हम बात कर लेते हैं रिवीजन के बारे में। सबसे पहले इंपॉर्टेंट है रिवीजन।
सबसे पहले इंपॉर्टेंट है बच्चा रिवीजन कि पिछली क्लासेस में हमने क्या-क्या देखा था, क्या-क्या बातें हैं बच्चों जो हम क्लियर कर चुके हैं। बिल्कुल कक्षा ग्यारहवीं है ये बच्चों, यहां पर हम बात कर रहे हैं कक्षा ग्यारहवीं के एक बहुत ही शानदार चैप्टर Organic Chemistry का, कार्बनिक रसायन का पहला ही चैप्टर है बच्चों ये। तो सारी बातें बढ़िया से क्लियर करनी है, एक एक बात बढ़िया से समझनी है आपको और सारी बातों को अच्छे से क्लियर करते हुए आगे बढ़ना है। तो देखो ध्यान से, सबसे पहले मैंने आपको यह बताया था कि कार्बनिक रसायन क्या है, कार्बनिक रसायन क्या है, कार्बनिक रसायन क्या है। सबसे पहले मैंने आपको यह बताया बच्चों, सारी बातें क्लियर हुई होगी। फिर आपको मैंने ये बताया कार्बनिक यौगिक क्या होते हैं, इनके बारे में कोई सिद्धांत था बेटा, कार्बनिक यौगिक जैव शक्ति सिद्धांत, उसके बारे में मैंने आपको बताया। फिर कार्बनिक यौगिकों के बाद मैंने हाइड्रोकार्बन, जिसे कार्बनिक हाइड्रो, इस हाइड्रोकार्बन कहो या कार्बनिक यौगिक कहो, बात एक ही है बच्चा। हाइड्रोकार्बन को मैंने आपको पढ़ाया, ठीक है, हाइड्रोकार्बन क्या होता है वो बातें मैंने आपको बताई, अच्छे से सारी बातें क्लियर करवाई। थैंक यू बेटा Siddhi, thank you, thank you बच्चा, थैंक यू यशी। ओके, तो हाइड्रोकार्बन के बारे में मैंने आपको बताया। फिर एवं इसका वर्गीकरण हमने किया, इसका वर्गीकरण हमने किया बच्चा। ओके, तो ये वर्गीकरण वाला पार्ट भी आपने बढ़िया से देखा, एक एक बात को बढ़िया से क्लियर किया बच्चा, थैंक यू बेटा। ओके, ये देखा। और फिर हमने हाइड्रोकार्बन का प्रदर्शन भी किया था, याद करो हाइड्रोकार्बन का प्रदर्शन। क्या इतनी बातें आपको समझ में आ गई थी कि हाइड्रोकार्बन का किस तरीके से रिप्रेजेंटेशन किया जाता है? तो उम्मीद है लगभग लगभग ये सारी बातें आप बढ़िया से समझ चुके हैं, एक एक बात को बढ़िया से क्लियर कर चुके हैं बच्चा। कल क्लास नहीं हुई थी बेटा, कल क्लास नहीं हो पाई थी यार, एक्चुअली मेरी पेड क्लास थी कल, ओके, इस वजह से नहीं हो पाई थी, बाकी तो कोई दिक्कत नहीं है, डेली होगी आपकी क्लास। ओके, हाँ, कल कौन सा वार था? गुरुवार। हाँ, गुरुवार को बस आपकी क्लास नहीं हो पाएगी, बाकी सब डेली होगी, टेंशन ना लो। ओके, क्योंकि उस टाइम मेरी पेड क्लास होती है। अब देखो ध्यान से आगे चलते हैं, अब बात करते हैं आज के लेक्चर में हम क्या करेंगे। ओके, तो आज, आज हम बात करेंगे बच्चों एक नया topic, degree of carbon, degree of carbon and hydrogen. आप आ, आज आपको मैं ये टॉपिक पढ़ा के रहूंगा, बढ़िया शानदार टॉपिक है बच्चा, क्लियर है? ये क्लास यूट्यूब पर नहीं होती बेटा, ओनली ऐप पर होती है, ठीक है। हाँ जी, आज हम बात करेंगे कार्बन एवं हाइड्रोजन की कोटि।
कार्बन और हाइड्रोजन की कोटि क्या होती है, ये कितने कोटि का हाइड्रोजन है। प्रियंका मासूम, बेटा मासूम को कैसे भूल सकता हूं मैं। सर हर गुरुवार को आप पेड क्लास में लाइव इंटरेक्शन लेंगे, पेड क्लासेस रिकॉर्डेड होती है ना बच्चा, जो पुरानी वाली, जो पुरानी वाली है बच्चा, पुरानी वाली उसकी बात चल रही हो, ठीक है, जो अभी जिनका अभी जस्ट पेपर है ना उनके लिए वो, और कुछ नहीं है बेटा। मैं किसी को नहीं भूल रहा हूं। डिग्री ऑफ कार्बन, हाँ बिल्कुल ये हम पढ़ने वाले हैं प्राची, डिग्री ऑफ कार्बन और हाइड्रोजन। ओके थैंक यू बेटा रोहित यादव, थैंक यू। आज का भी समझ में आएगा, एक ही बार में समझ में आएगा, टेंशन ना ले। तो सुनो, आज हम बात करेंगे डिग्री ऑफ कार्बन और हाइड्रोजन के बारे में। तो सारे बच्चे बढ़िया फटाफट से नोट्स बना ले बच्चा, अच्छे से आज के लेक्चर के बढ़िया नोट्स बनाए, जो मैं पढ़ाता जा रहा हूं उनको अच्छे से लिखते जाएं, सारी बातें क्लियर होएगी, एक एक बात बढ़िया से समझ में आएगी। ओके तो चलिए हेडिंग डाल लीजिए सबसे पहले, degree of carbon, degree of carbon, degree of carbon बोले तो कार्बन की कोटि। तो देखो ध्यान से, डिग्री ऑफ कार्बन, कार्बन कितने प्रकार का होता है बच्चा? आमतौर पर कार्बन चार प्रकार का होता है, प्राथमिक, द्वितीयक, तृतीयक, चतुर्थक, चार प्रकार का होता है बच्चा। सबसे पहले हम बात करेंगे प्राथमिक कार्बन। प्राथमिक कार्बन इंग्लिश में इसे कहा जाता है बच्चों प्राइमरी। क्या कहा जाता है? प्राइमरी। जैसा नहीं होता प्राथमिक school, primary school, sorry school ही लिख दिया मैंने यहां पे, प्राथमिक कार्बन, ठीक है ना, प्राइमरी कार्बन। इसे इंग्लिश में कहा जाता है one degree, one degree carbon atom, one degree carbon atom. क्या मेरी बात समझ में आ रही? One degree carbon atom. Second, दूसरा होता है बच्चा द्वितीयक कार्बन, द्वितीयक कार्बन, द्वितीयक कार्बन को क्या कहेंगे बच्चा? सेकेंडरी। इंग्लिश में क्या कहा जाता है इसको? सेकेंडरी कार्बन। इसे शॉर्ट में लिखा जाता है टू डिग्री कार्बन। समझ आया? लिखना अभी। तीसरा तृतीयक कार्बन, तृतीयक कार्बन इसे कहा जाता है, तृतीयक को कहा जाता है बेटा व्हाट इज कोटि। बेटा सब बताऊंगा, सब बताऊंगा बेटा प्राची, समझ जाओगे अभी, सब समझोगे, ठीक है ना। इसे इंग्लिश में कहा जाता है टर्शरी। इसे क्या पढ़ेंगे? टर्शरी। क्या पढ़ेंगे? टर्शरी कार्बन, बोले तो थ्री डिग्री कार्बन। ओके, हाँ जी बच्चा। सर आज आपकी हेयर स्टाइल बहुत अच्छी लग रही है। बेटा ऐसी होती नॉर्मली है तो ठीक है, कल से आप भी ऐसे करके लाना, ठीक है, ओके। हाँ जी, वैसे मैसेज किसका था ये? ओके बच्चा, बहुत बढ़िया। अच्छा सोनाली का था, तो आप कैसे करोगे, ठीक, हाँ जी हाँ। अब देखो ध्यान से, अगला है बेटा चतुर्थक, चतुर्थक कार्बन, ठीक है, इसे क्वाटरनरी कार्बन, क्वाटरनरी कार्बन या इसे फोर डिग्री कहा जाता है। अब ये one degree, two degree, three degree, four degree, ये क्या होते हैं, सारी बातें क्लियर करेंगे बच्चों। ओके सर, मैं बहुत बढ़िया बच्चा, बहुत बढ़िया, थैंक यू बेटा, थैंक यू, थैंक यू बेटा जी, थैंक यू। पढ़ लो, पहले पढ़ लो। Primary, secondary, tertiary, Salman Hussain, ठीक है बच्चा, प्राइमरी, सेकेंडरी, टर्सरी और क्वाटरनरी, ठीक है, हाँ जी, one degree, two degree, three degree और फोर डिग्री, चार प्रकार के हाइड्रोजन होते हैं। अब चार प्रकार के कार्बन होते हैं, one degree, two degree, three degree और four degree. One degree, two degree, three degree और फोर डिग्री। बेटा प्राची सब समझ में आएगा बेटा, कोटि का मतलब क्या है सब समझ में आएगा कि कार्बन की कोटि क्या है, वन डिग्री है, टू डिग्री है, थ्री डिग्री है या फोर कोटि, मतलब फोर डिग्री है, सब समझ में आएगा, ठीक है, क्लियर है। तो यहां से अब आगे बढ़ते हैं, यहां से बच्चों आगे बढ़ते हैं, क्लियर। आइए बात करें, सबसे पहले हम बात करेंगे बच्चों यहां पर प्राइमरी कार्बन। सबसे पहले हम बात करेंगे बच्चा प्राइमरी कार्बन एटम, बोले तो वन डिग्री कार्बन एटम, समझ में आया क्या? वन डिग्री कार्बन एटम, हाँ वन डिग्री भी बोलते हैं इसे, प्राइमरी का मतलब वन डिग्री। अरे नहीं लिखते क्या एक डिग्री सेल्सियस, तो वन डिग्री, ये एक डिग्री सेल्सियस नहीं है, ये वन डिग्री कार्बन है बच्चा। ओके, अब बात करें यहां पर वन डिग्री कार्बन क्या होता है? ऐसा कार्बन जो केवल एक अन्य कार्बन से जुड़ा हुआ हो सीधा, वह कार्बन परमाणु, वह कार्बन एटम जो सीधे केवल एक अन्य, एक अन्य सीधे केवल एक अन्य कार्बन परमाणु से जुड़ा हुआ, एक अन्य कार्बन एटम से, एटम से अटैच हो। थोड़ा इंग्लिश भी लिख लिया करो, अटैच मतलब जुड़ा हो, अटैच हो, वन डिग्री कार्बन कहलाता है, वन डिग्री कार्बन कहलाता है। जैसे कि देखिए बच्चा उदाहरण, मान लो यह कार्बन है, यह सीधा एक अन्य कार्बन से जुड़ा होना चाहिए, मतलब कार्बन कितने बंध बनाता है? सर कार्बन तो चार बंध बनाता है, चार में से एक बंध कार्बन के साथ पूरा करो, बचे हुए बंध हाइड्रोजन के साथ बना दो।
क्या ही बात है, यह वाला कार्बन सीधा एक अन्य कार्बन से जुड़ा हुआ है, भले आगे कितने ही कार्बन हो मुझे उनसे कोई लेना देना नहीं है, मुझे तो इस कार्बन की डिग्री देखनी है। यह कार्बन केवल सीधा एक अन्य कार्बन से जुड़ा हुआ है, भले आगे कितने ही कार्बन लगे हुए हों, इसकी बाकी संयोजकताएं हाइड्रोजन से पूरी हो रही है, यह कार्बन कहलाएगा वन डिग्री कार्बन। समझ में आया? वह कार्बन जो सीधा एक अन्य कार्बन से जुड़ा हुआ उसे कहा जाता है वन डिग्री या प्राइमरी या प्राथमिक कार्बन। समझ में आया? क्लियर है? या इसे क्या कहा जाता है? प्राथमिक कार्बन कहा जाता है। समझ आया? क्लियर है बच्चा? ओके सर, मैं अपने स्कूल टी-, Chemistry टीचर का मजा ले लिया। कैसे लिया बच्चा, कैसे लिया? ओके हाँ जी, क्या पूछ लिया तूने ऐसा? सर किताब से अभी पढ़ा तो समझ नहीं आया, पर अब समझ आ रहा है। बहुत बहुत बढ़िया बच्चा, बहुत बढ़िया, समझ में आ गया वन डिग्री। अब देखो ध्यान से टू डिग्री एक बार, अब जैसे कि देखो उदाहरण, ठीक है, धीरे धीरे अपन सीखेंगे। पहले ये वन डिग्री हो गया, वह कार्बन जो केवल एक अन्य से जुड़े, किताब से समझ में नहीं आता, अगर किताब से ही समझ में आ जाता तो फिर यहां पढ़ने क्यों आते तुम, ठीक है। आगे देखो दूसरा, सेकेंडरी कार्बन, कार्बन एटम बोले तो टू डिग्री कार्बन, द्वितीयक कार्बन परमाणु, द्वितीयक कार्बन परमाणु। इसमें क्या बोलेंगे, इसमें क्या बोलेंगे बच्चा? अच्छा सर मेरे स्कूल में तो सब टीचर झूल झूल के पढ़ाते हैं, जैसे सर आप पीकर आए हो। Okay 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 okay, live कर बेटा, लाइव ही चल रही है, निखिल लाइव चल रही है बच्चा, ये लाइव चल रही है। अब देखो ध्यान से यहां पर सेकेंडरी कार्बन एटम, फटाफट से बिना बातें किए, जब, ठीक है ना, जब नहीं, वह कार्बन, ऐसे लिखते हैं ना, वह कार्बन, वह कार्बन एटम जो सीधे दो अन्य कार्बन परमाणुओं से अटैच हो, टू डिग्री कार्बन कहलाता है। जैसे कि देखो ध्यान से, यह कार्बन इधर भी कार्बन से जुड़ रहा है, इधर भी कार्बन से जुड़ रहा है, बची हुई दो संयोजकताएं हाइड्रोजन से पूरी कर दो। अब भैया ये आगे कितने से भी जुड़े, ये आगे कितने से भी जुड़े, मुझे उससे मतलब नहीं है। मैंने इस कार्बन को देखा और मैंने क्या देखा, ये इधर भी कार्बन से जुड़ा हुआ है, इधर भी कार्बन से जुड़ा हुआ है, इसकी चार में से दो संयोजकताएं कार्बन से पूरी हो रही है, अतः यह टू डिग्री कार्बन होगा मेरी नजर में। तो समझ में आया? क्लियर है? तो ये है टू डिग्री कार्बन जो कि अगल बगल में जुड़ा हुआ है दो कार्बन से। आगे भले कितने ही जुड़ रहे हो उससे मतलब नहीं है, यह तो सीधा दो से जुड़ा हुआ है, एक इधर एक इधर, बची दो संयोजकताएं हाइड्रोजन से पूरी हो गई। टू डिग्री कार्बन। हेलो जी कोमल, हेलो, ठीक है सर। चार पीएम पे कौन सी क्लास हो रही थी? क्योंकि मैं जब इंग्लिश की क्लास कंप्लीट कर रही थी देखा एंड हो गई थी वहां पर। बेटा दीपिका जी मैं पढ़ा रहा था चार बजे एनडीए वाले बैच को, ठीक है। आगे करें अगला तीसरा पॉइंट, थ्री डिग्री कार्बन बोले तो टर्सरी, टर्सरी कार्बन एटम, इसको क्या बोलते हैं? थ्री डिग्री कार्बन, या फिर क्या बोलेंगे? तृतीयक कार्बन परमाणु, तृतीयक कार्बन परमाणु। बढ़िया से एकदम पक्का कर दूंगा तुम्हें बढ़िया से। Sir double bond, sir double bond या ट्रिपल बॉन्ड का कोई रोल नहीं होता, कोई रोल नहीं होता बच्चा, डिग्री विग्री देखने में डबल बॉन्ड ट्रिपल बॉन्ड कुछ नहीं करेंगे, है सब बताऊंगा मैं, टेंशन ना ले सिद्धि, कोई बात नहीं, कोई रोल नहीं होता उनका। देखो ध्यान से, वह कार्बन, वह कार्बन एटम जो सीधे तीन अन्य कार्बन एटम से अटैच हो, ठीक है, थ्री डिग्री कार्बन एटम कहलाता है, थ्री डिग्री कार्बन कहलाता है। जैसे कि यह कार्बन तीन कार्बन से जोड़ दो, इधर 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 कार्बन जोड़ दी, एक हाइड्रोजन जोड़ दिया। अब हमें यह पता नहीं है ये कितने से आगे जुड़ रहे हैं, डजंट मैटर, हमें पता नहीं है कितने से भी जुड़ सकते हैं आगे। मुझे तो इस कार्बन को देखना है, यह कार्बन, यह वाला कार्बन इधर भी कार्बन से जुड़ा हुआ है, इधर भी कार्बन से, इधर भी कार्बन से, आगे वाला भले कितने से भी जुड़े मुझे मतलब नहीं है, इस वाले से मतलब है मुझे, तो ये थ्री डिग्री है। क्या समझ में आया? ओके प्राची जी, समझ में आया? अमित, हाँ थ्री डिग्री होता है जिसमें तीन कार्बन जुड़े हो, मतलब एक ही कार्बन से तीन जुड़े हो, ठीक है, ओके, बहुत बढ़िया, क्लियर है, थ्री डिग्री हो गया। अब देखो ध्यान से, फोर डिग्री, खत्म बात, फोर डिग्री आप समझ गए, फोर डिग्री कार्बन या चतुष्क या चतुर्थक, चतुष्क कार्बन, ठीक है ना, क्वाटरनरी, वह कार्बन एटम जो सीधे चार कार्बन एटम एटम्स के साथ अटैच हो। ठीक है, हाँ बिल्कुल। क्या ये वाला कार्बन फोर डिग्री होगा? जी बिल्कुल होगा। अब देखो ध्यान से, यहां पर जरा ध्यान से देखिए बच्चा, यह कार्बन जो है क्या चार कार्बन से जुड़ चुका है? एक, दो, तीन, चार। अब इसके पास कोई हाइड्रोजन जुड़ सकता है क्या? नहीं, कार्बन तो चतुसंयोजी होता है, कार्बन फोर ही बॉन्ड बनाता है बच्चा, तो वन टू थ्री फोर, अब हाइड्रोजन नहीं आएगा। फोर डिग्री वाले कार्बन से कोई हाइड्रोजन जुड़ेगा क्या? नहीं जुड़ेगा। फोर डिग्री वाले कार्बन से कोई हाइड्रोजन जुड़ेगा क्या? नहीं जुड़ेगा। पक्की बात, क्लियर है? बहुत बढ़िया, ये हो गई सारी बातें। समझ में आया? क्लियर है बच्चा? समझ में आया? बहुत ही बढ़िया बात है, वेरी गुड। अब चलिए आगे बढ़ते हैं। क्लियर? अब देखो ध्यान से, कार्बन के बारे में बात कर लिया। अब देखो यहां पर डिग्री ऑफ हाइड्रोजन, फिर एक साथ क्वेश्चन करेंगे इनके। डिग्री ऑफ हाइड्रोजन, ठीक है, डिग्री ऑफ हाइड्रोजन। हाइड्रोजन तीन प्रकार के होते हैं बच्चा। एक होता है one degree hydrogen, one degree hydrogen प्राथमिक हाइड्रोजन, दूसरे टू डिग्री हाइड्रोजन द्वितीयक हाइड्रोजन या सेकेंडरी हाइड्रोजन, द्वितीयक हाइड्रोजन, ओके, तीसरा थ्री डिग्री हाइड्रोजन तृतीयक हाइड्रोजन। क्या मेरी बात समझ में आई? ओके, तो देखो ध्यान से, वन डिग्री, टू डिग्री और थ्री डिग्री, वन डिग्री, टू डिग्री और थ्री डिग्री, प्राथमिक, द्वितीयक और तृतीयक, ये हाइड्रोजन क्या होते हैं? अरे बहुत सिंपल है, बहुत ही सिंपल है बच्चा, आपके मुंह पे आ रहा होगा बच्चा, क्लियर है? हाँ, आपके मुंह पर आ रहा होगा। ये क्या, वन डिग्री कार्बन से जुड़े हाइड्रोजन एटम्स, वन डिग्री कार्बन से जो हाइड्रोजन जुड़े हुए हैं वो सभी कहलाते हैं बच्चा वन डिग्री हाइड्रोजन। क्लियर है? टू डिग्री हाइड्रोजन क्या होता है? टू डिग्री कार्बन से जुड़े हाइड्रोजन एटम्स को क्या कहा जाता है? टू डिग्री हाइड्रोजन कहा जाता है। थ्री डिग्री कार्बन से जुड़े हाइड्रोजन एटम को क्या कहा जाता है? थ्री डिग्री हाइड्रोजन कहा जाता है। फोर डिग्री होता ही नहीं है। क्यों? क्योंकि फोर डिग्री कार्बन से तो कोई हाइड्रोजन जुड़ा ही नहीं है। क्लियर है बच्चा? तो वन डिग्री, टू डिग्री, थ्री डिग्री, क्या सारी बातें क्लियर हो गई क्या? क्या सब बातें समझ में आई बच्चों आपको? वन डिग्री, टू डिग्री और थ्री डिग्री। वन डिग्री से जुड़ा हुआ one degree hydrogen, two degree carbon से जुड़ा टू डिग्री हाइड्रोजन, थ्री डिग्री से जुड़ा थ्री डिग्री हाइड्रोजन। होगा कि नहीं होगा? होगा ना। बोलो बोलो, समझ आया कि नहीं आया? आना चाहिए। ओके, क्लियर है बच्चा? सबको समझ में आया? अरे सबका साथ सबका विकास हो रहा है कि नहीं हो रहा है? होना चाहिए ना। आगे देखो बच्चा, अब देखिए इनके उदाहरण। हाँ जी, उदाहरण क्या? क्वेश्चन वन डिग्री, टू डिग्री, थ्री डिग्री एवं फोर डिग्री कार्बन पहचानिए। सही लिखा मैंने? पहचानिए। ओके, हाँ जी, ये आपको पहचानना है। बिना साबुन के चमक गया बच्चा, बहुत बढ़िया। देखो ध्यान से, पहला कंपाउंड है। हाँ जी, हाँ जी, बताओ, इन सब के अंदर वन डिग्री, टू डिग्री, थ्री डिग्री और चतुष्क हाइड्रोजन को पहचानना है। ठीक है जी, और सारी बातों को बढ़िया से क्लियर करना है।
केवल कार्बन बताने, हाइड्रोजन नहीं बताने बच्चा, ठीक है, ओके। हाँ जी बिल्कुल बच्चा अरुण, तू टेंशन ना ले बेटा, बहुत सही जगह पढ़ रहा है तो, ठीक है बच्चा। जब मैं कोटा में पढ़ाता था ना, तो पता है एक बच्चे की फीस होती थी लगभग अस्सी हजार नब्बे हजार बच्चे, अस्सी नब्बे हजार फीस होती थी, तब जाके बच्चे देख पाते थे, ओके। तो यहाँ पे ये फ्री क्लासेस का बहुत बढ़िया फायदा है, ठीक है, बढ़िया से पढ़ लो इनको, बहुत अच्छा रहेगा तुम्हारे लिए। वन डिग्री, टू डिग्री, थ्री डिग्री और चतुष्क हाइड्रोजन पहचानना है। अरे देखो बाबू, यह वाला कार्बन केवल एक अन्य से जुड़ा हुआ है, अर्थात ये वाला कार्बन वन डिग्री हुआ, ये वाला कार्बन एक अन्य से जुड़ा हुआ है, ये भी वन डिग्री कार्बन हुआ, यह वाला कार्बन केवल इससे जुड़ा हुआ है, ये वाला भी वन डिग्री हुआ, और ये वाला कार्बन भी केवल इसी से जुड़ा हुआ है, इसलिए ये भी वन डिग्री हुआ। खुद से करो बेटा, खुद से करो, खुद से करो, ओके। हाँ जी, अब देखो ध्यान से, यहां पर देखो कौन सा कलर लें, ये वाला कार्बन, ये वाला कार्बन, ठीक है ना, ये वाला कार्बन, इधर भी कार्बन से, उधर भी कार्बन से, इधर भी कार्बन, तीन कार्बन से जुड़ा हुआ है, अतः ये थ्री डिग्री कार्बन होगा। और ये वाला कार्बन इधर भी कार्बन, इधर भी कार्बन, इधर भी कार्बन, ये भी थ्री डिग्री होगा। समझ में आया कि नहीं आया? One degree, one degree, one degree, one degree, कोने वाले वन डिग्री और जो त्रिभुज बना रहा हो ना वो सेंटर थ्री डिग्री। समझ में आया क्या? क्लियर है? ओके। अब देखो ध्यान से, इसमें देखो अगले वाले में ये वाला कॉर्नर वाला वन डिग्री हो जाएगा, क्योंकि ये वाला कार्बन तो इससे ही जुड़ रहा है ना, सिर्फ ये वाला भी इससे जुड़ रहा है, ये वाला भी वन डिग्री हो जाएगा, ये वाला, ये वाला भी वन डिग्री हो जाएगा। ओके, क्लियर है? ये वाला कार्बन इधर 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 तीन से जुड़ रहा है, ओहो ये थ्री डिग्री हो जाएगा, केवल थ्री डिग्री लिख रहा हूं, है ना। और ये वाला कार्बन इधर और इधर जुड़ा हुआ है, ये वाला टू डिग्री हो जाएगा। समझ में आया क्या? क्लियर है बच्चा? इतने सारे उदाहरण कराऊंगा, एक तो समझ में आ ही जाएगा तुम्हें प्रियंका, ठीक है ना, एक तो समझ में आ ही जाएगा, टेंशन ना लो, उदाहरणों की कोई कमी नहीं है मेरे पास, ठीक है ना, बस तुम समझते रहो बच्चा। हम्म, देखो ध्यान से, ये वाला कार्बन कितने से जुड़ा हुआ है? सिर्फ एक से जुड़ा हुआ है, बाकी संयोजकता हाइड्रोजन से पूरी हो रही है, याद करो पढ़ाया था मैंने पिछली कक्षा में, ठीक है। ये वाला कार्बन केवल एक अन्य से जुड़ा हुआ है, ये भी वन डिग्री, ये वाला एक अन्य से जुड़ा हुआ है, ये भी वन डिग्री, ये वाला इसी से जुड़ा हुआ है, ये भी वन डिग्री। क्लियर है बच्चा? ओके, हाँ जी। ये वाला सिर्फ इससे जुड़ रहा है, ये भी वन डिग्री, ये वाला केवल इसी से जुड़ रहा है, ये भी वन डिग्री। हुआ कि नहीं हुआ? बोलो जी बोलो, अरे बोलते काहे नहीं?
समझ में आया? बहुत इजी है, बहुत ही आसान है बच्चा। अब देखो इस कार्बन पर खड़े हो जाओ तो यह तो इधर भी जुड़ा हुआ है, इधर भी जुड़ा हुआ है, इधर भी जुड़ा हुआ है, इधर भी जुड़ा हुआ है। इसकी डिग्री बताना जरा, इस बीच वाले की डिग्री बताना बेटा, इस बीच वाले की डिग्री बताना क्या होगा, तुरंत बताओ, फटाफट से कर लोगे। अभी जवाब आएगा, देखो बच्चों का जवाब आएगा, देखो पहले ही जवाब ये बहुत बढ़िया शिवानी जी, शिवानी का आंसर आया सबसे पहले 4 डिग्री, बहुत ही बढ़िया बच्चा, बहुत ही बढ़िया। ये वाला इधर भी कार्बन, इधर भी कार्बन, इधर भी कार्बन, ये वाला हो गया 3 डिग्री, ये वाला हो गया 2 डिग्री, ठीक है। बाकी बच्चे सोच रहे होंगे सर हमने भी तो जवाब दिया था, ठीक है, बहुत बढ़िया बच्चा, बहुत बढ़िया, ठीक है, वेरी गुड। सब बच्चों का बहुत, सबका आंसर सेम आ रहा है, 4 4 4, कोई ऐसा नहीं है जिसका गलत जवाब आ रहा है। बहुत बढ़िया बच्चा, मजा आ गया। अगला, अब अगला, हम्म, इसमें देखते हैं, इसमें देखते हैं कोने वाला। अच्छा इसमें मुझे ये बताओ 1 डिग्री कितने हैं, ये बता दो। चलो 1 डिग्री कितने हैं, 1 डिग्री कितने हैं, 1 डिग्री कितने, इसमें बताओ 1 डिग्री कितने हैं, बता दोगे? 1 डिग्री कितने हैं, ऐसे बोलना, 5 है, 6 है, 7 है, 8 है, ऐसे बोलना बच्चा। कितने हैं? 2 है, 3 है, क्योंकि जो आप लिख रहे हैं ना मैं संख्या मान रहा हूं भाई इतने हैं, ठीक है। कितने हैं? 5 6 7। यार तुम्हारी गिनती खराब है यार, 5 4। ये अब, अब आंसर अलग अलग क्यों आ रहे हैं तुम्हारे आंसर अलग अलग? यार देखो ना, यह वाला कार्बन केवल एक से जुड़ रहा है, ये 1 डिग्री हो गया। ये वाला कार्बन केवल इसी से जुड़ा हुआ है, ये वाला भी 1 डिग्री हो गया। ये वाला भी केवल इसी से जुड़ा हुआ है, 1 डिग्री हो गया। थोड़ा पढ़ पढ़ लिया करो। ये वाला भी केवल इसी से जुड़ा हुआ है, ये वाला 1 डिग्री हो गया। हुआ कि नहीं हुआ? ये वाला भी केवल एक से जुड़ रहा है, 1 डिग्री हो गया। उठा के बाहर निकाल दो क्लास में से, ऐसा लग रहा है मुझे, पढ़ तो रहे हो नहीं। 10 कैसे हो जाए नालायक को, 10 कैसे हो गए? 1 2 3 4 5, गिनना नहीं आ रहा क्या? प्रियंका जो बोल रही थी सर मुझे समझ में नहीं आया, उसका सही आ गया, बाकियों के गलत आ गए। क्या गिन रहे हो तुम, गिनना नहीं आता है? फिर पेड कोर्स लोगे उसमें दिक्कत आएगी तुम्हें, तो फिर मत पूछना। 56 क्लियर है, कितना आएगा? 5 आएगा इसका आंसर। बहुत बढ़िया प्रियंका, बहुत बढ़िया, ठीक है, 5 आएगा ना। ओहो, अब देखो अगला, 2 डिग्री कितने, 2 डिग्री कितने, एक ही बार में सही जवाब देना। हाँ जी बहुत बढ़िया, एक ही बार में सही जवाब देना। 2 डिग्री कितना आएगा? बहुत बढ़िया बच्चा, बहुत ही बढ़िया। अदिति, कोमल, यशी, प्राची, शिवानी, अभिषेक। लड़के तो पढ़ने आते ही नहीं है, बहुत ही कम है लड़के।
लड़के पढ़ते ही नहीं, देश का भविष्य खतरे में है। हाँ जी, टू डिग्री कितने? तीन है, चार है, दो है। रंजन बेटा पढ़ ले, ढंग से पढ़ ले, कितने आएंगे? आंखों से देखो, थोड़ा ढंग से देखो, थोड़ा रफ कॉपी में बना के देखो इनको। दो है, शेर सिंह बोल रहा है पांच है, देखता हूं मैं, सात है। यार देखो ना, ये वाला कार्बन क्या टू डिग्री है? अरे ये इधर कार्बन से इधर से जुड़ा हुआ है, ये कार्बन क्या होगा? टू डिग्री होगा। एक, ये वाला टू डिग्री होगा, एक इधर एक इधर। ये वाला टू डिग्री होगा, अरे ये वाला टू डिग्री होगा, क्योंकि इधर भी कार्बन से इधर भी कार्बन से जुड़ा हुआ है। और ये वाला कार्बन भी टू डिग्री होगा, गिनना नहीं आता। एक दो तीन चार, चार है, हंड्रेड परसेंट तीन है। दीपिका तीन है कि चार है? चार है ना। ये वाला इधर भी कार्बन से इधर भी कार्बन से, ये वाला इधर भी कार्बन से इधर भी कार्बन से, ये वाला इधर भी कार्बन से इधर भी कार्बन से। जो अगल बगल में जुड़ रहा हो टू डिग्री, जो तीन से जुड़ रहा हो थ्री डिग्री, जो चार से जुड़ रहा हो चार डिग्री, जो एक से जुड़ रहा हो एक डिग्री, ये भी देखना नहीं आता तुम्हें, कैसे काम चलेगा बच्चा? ओके क्लियर हो गया। चार है इसमें। थ्री डिग्री कितने? अब ये थ्री डिग्री सही बता देना तुम, ये थ्री डिग्री सही बता देना तुम, ये थ्री डिग्री सही बता देना। बना के देखो, खुद से बनाओ, खुद से बनाओ, बना के देखो थ्री डिग्री कितने, अब ये सही बता देना तुम। अरे डबल बॉन्ड से कोई इफेक्ट नहीं पड़ता मेरे लाल, डबल बॉन्ड हो ट्रिपल बॉन्ड हो कोई इफेक्ट नहीं पड़ता। कोमल थोड़ा ढंग से सोचो बेटा, ढंग से सोचो। इट्स पटेल बोल रहा है दो है, अरे नालायक इधर देख, एक दो तीन, ये भी तो एक दो तीन से जुड़ रहा है, ये भी एक दो तीन से जुड़ रहा है, ये भी एक दो तीन से जुड़ रहा है, ये वाला भी थ्री डिग्री है, ये वाला भी थ्री डिग्री है, ये वाला भी थ्री डिग्री। बोलो थ्री डिग्री हुआ कि नहीं हुआ? हुआ ना। तो ऐसे नशे पत्ते, कौन सा सूखा नशा कर रहे हो, तुम्हें आंसर दिख नहीं रहा, ठीक है। अब इसमें बताओ, अभी देख इंग्लिश वही बताएगा सबके आंसर, ठीक है। इसमें बताओ कितने वन डिग्री कार्बन है इसमें, इसमें वन डिग्री कार्बन कितने हैं, इसमें वन डिग्री कितने हैं बताओ तो जरा।
सर जी हम सबका क्लास क्यों नहीं हुआ था? बेटा कल मैं पेड़ बीच में था, इस वजह से। सस्ते नशे करते हो ना, इसीलिए थोड़े महंगे नशे किया करो तो तुम्हें आंसर तो आएगा। इसमें वन डिग्री कितने हैं? एक बोल रहा है चार है, एक बोल रहा है तीन है। शिवानी तीन कैसे बेटा मुझे, प्रियंका तीन कैसे? अरे भैया अगल वाला और ये बगल वाला यही तो दो है। ये भी वन डिग्री है और ये भी वन डिग्री कार्बन है ना, और कौन सा दिख गया आपको ऐसा? पांच है भाई, भांग वांग पी रखी है तुमने, कौन सा नशा किया था? छाछ ज्यादा पी ली थी, दही ज्यादा पी लिया था, नींद ज्यादा नहीं निकली, अभी मुंह धो के नहीं आया तुम, चाय वाय नहीं मिली तुम्हें। ब्रोमीन कार्बन है बच्चा, ब्रोमीन कार्बन है, नहीं नहीं कार्बन, ब्रोमीन को कल से कहा, आज से ब्रोमीन कार्बन है, ये शिवानी ने कहा है। आज से ब्रोमीन मतलब कार्बन, ब्रोमीन मतलब कार्बन मानना है, ठीक है, ठीक है बच्चों, आज सब ब्रोमीन का मतलब कार्बन मानना, ठीक है। पता नहीं कैसे कैसे बच्चे हैं, सही जवाब दिया करो रे, सही जवाब दिया करो, ठीक है। अब देखो ध्यान से, यहां पर देखो, ये वाला देखो, ये वाला कार्बन इधर इधर जुड़ा हुआ है, दो से जुड़ा हुआ है, ये टू डिग्री कार्बन है। ये वाला कार्बन अगल बगल में जुड़ा हुआ है, ये टू डिग्री है। ये वाला अगल बगल में जुड़ा हुआ है ना, ये भी टू डिग्री है। ये वाला इधर इधर जुड़ा हुआ है, ब्रोमीन कोई कार्बन नहीं है, ये भी टू डिग्री है। अब कोई मत बोल देना, इनके आंसर मत देना, ठीक है। हाँ, ये वाला कौन है, टू डिग्री है। ये वाला कौन है, टू डिग्री है, क्योंकि तुमसे तो उम्मीद ही नहीं कर रहा हूं मैं अब, तुम तो गलत गलत बता रहे हो। एक दो तीन चार पांच छह, इंग्लिश बॉय के छह। अब देखो रंजन फिर वापस गलत बताया, सिद्धि फिर गलत बताया, ऐसे कैसे काम चलेगा, तुम तो नाक कटा दोगे। सात, अरे भाई सात कहां से दिख गया? एक दो तीन चार पांच छह, गिनना नहीं आता। सात कहां से दिख गया इसमें, सात कहां से दिख गया मुझे बताओ, कैसे कैसे चलेगा, कैसे चलेगा? पांच है। अब रंजन इधर देख ले भाई, इसमें बताओ कितने कौन कौन से हैं। सर थोड़ा छोटा सा एग्जाम्पल दो ना।
क्यों, बड़े में क्या दिक्कत है, एक ही बार में काम खत्म हो रहा है ना। सर मेरी क्लासेस छूट गई थी, अभी से पढ़ सकती हूँ? बिल्कुल पढ़ सकती हूँ। अरे डबल बॉन्ड से कुछ फर्क नहीं पड़ा, अभी तक कोई फर्क पड़ा क्या? अभी तक कोई फर्क पड़ा क्या? आगे भी नहीं पड़ेगा, टेंशन ना लो। दैट्स इजी सर, फिर भी तो गलत है मेरे लाल। सर इसमें टू डिग्री वाले हैं, बहुत बढ़िया, ये भी टू डिग्री है, ये भी टू डिग्री, ये भी टू डिग्री, ये भी टू डिग्री, छह के छह टू डिग्री कार्बन है। अरे भाई एक ने बहुत बड़ा छह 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 लिख दिया, वो कमेंट ही गायब, अब तुम्हारे नाम ही गायब हो गए। छोटा सा आंसर दिया करो, छह एक बार में समझ में आ जाता है, ठीक ना। छह लिख दिया, वो नाम गायब हो गए तुम सबके, ठीक है। हाँ जी, अब देखो ध्यान से, यहां पर इसमें वन डिग्री कितने हैं, टू डिग्री कितने हैं, थ्री डिग्री कितने हैं और फोर डिग्री कितने हैं, बताना जरा। वन टू थ्री, वन डिग्री कितने हैं इसमें, वन डिग्री कितने, टू डिग्री कितने, बताओ। बाय सर, बाय बेटा। वन डिग्री पांच, ये सात कौन बोल रहा है, नाम तो अब तुम्हारे हट गए, पांच। देखो ध्यान से, हाँ ये जो नीला नीला लिख रहा है ना, ये पांच, इसने पहले नीले नीले में छह लिखे होंगे, बहुत ज्यादा। देखो ध्यान से, ये वाला वन डिग्री, कॉर्नर वाले वन डिग्री है ना, कॉर्नर वाले सारे वन डिग्री, ये वन डिग्री है, ये वन डिग्री है, ये वन डिग्री है, ये वन डिग्री है, ये वन डिग्री, कितने हो गए पांच। वन डिग्री वाले तीन, अरे भाई एक दो तीन चार पांच, जो केवल एक से जुड़ रहे हैं वो वन डिग्री है ना। पता नहीं जी कौन सा नशा करते हो, हम्म वही गाना याद आ रहा है मुझे यहाँ पे। पांच, लास्ट उदाहरण है, नहीं बताऊंगा आप, ठीक है। हम्म फिर आपकी मर्जी, समझना है तो समझिए, नहीं तो नहीं। अगला देखो, टू डिग्री कितने हैं, टू डिग्री कितने हैं, बना लिया करो ना नोट्स में, खुद की कॉपी में बना लिया करो बच्चा, बना लिया करो जी, बना लिया करो। टू डिग्री कितने हैं, टू डिग्री कितने, ढंग से सोच के बोलना इस बार, ढंग से सोच के बोलना इस बार। टू डिग्री कितने हैं, टू डिग्री पांच है, टू डिग्री पांच है, देखते हैं जरा, ये वाला टू डिग्री है, ये वाला टू डिग्री है, ये वाला टू डिग्री है, ये वाला टू डिग्री और ये वाला भी टू डिग्री है। टू डिग्री कितने हैं, पांच। अगल बगल अगल बगल अगल बगल, ये टू डिग्री कितने हो गए, पांच। बहुत बढ़िया। थ्री डिग्री कितने हैं, थ्री डिग्री कितने हैं, थ्री डिग्री कितने हैं? थ्री डिग्री चार है, एक ये थ्री डिग्री, दो ये थ्री डिग्री, ये तीन, ये थ्री। अब बताना इसके अलावा कौन सा है भाई? ये तीन से नहीं जुड़ रहा क्या? ये तीन से नहीं जुड़ रहा क्या? ये तीन से नहीं जुड़ रहा क्या? पता नहीं क्या। थ्री डिग्री कितने? तीन है, पढ़ते ही नहीं है। ये क्लास छोड़नी पड़ेगी मुझे यार। और ये चौथा चार डिग्री जो चार कार्बन से जुड़ रहा है, ये वाला, ये फोर डिग्री, ठीक है। फोर डिग्री कितना होगा? एक होगा, एक। क्लियर है? ओके, समझ में आया क्या? नहीं आया ना, पढ़ते ही नहीं हो, कहां से आएगा? ओके, पढ़ते ही नहीं सर, हम तो पढ़ते ही नहीं, हमें तो पढ़ने से कोई लेना देना नहीं है, हमारा कोई वास्ता नहीं है इन चीजों से। समझ में आया? ओके, क्लियर। तो देखो ध्यान से आगे एक लास्ट क्वेश्चन, हाँ जी ठीक है। टू मेथिल, अच्छा टू मेथिल तो समझते होंगे ना, मेथिल तो समझते होंगे। टू मेथिल हेप्टेन में वन डिग्री कार्बन में one degree carbon, two degree carbon, three degree carbon, one degree hydrogen, two degree hydrogen, ठीक है, थ्री डिग्री हाइड्रोजन, बताओ। Two methyl heptane, heptane, hept मतलब सात, एक दो तीन चार पांच छह सात, गरीबों की तरह बना लेते हैं अपन ऐसे ऐसे, है ना। दो नंबर पर मेथिल, मेथिल का मतलब है एक कार्बन। अब बची हुई संयोजकताएं हाइड्रोजन से पूरी करा दो। अरे बची हुई संयोजकताएं हाइड्रोजन से पूरी करवा दो। यहां पर यह कार्बन कितने बंध बना रहा है? तीन बंध बना रहा है, एक बंध बना रहा है, तो बचे हुए तीन हाइड्रोजन से पूरे कर दो। ये तीन बंध बना रहा है, एक हाइड्रोजन लगा दो। ये एक बना रहा है, तीन हाइड्रोजन लगा दो। ये दो बंध बना रहा है, दो बचे हुए हाइड्रोजन से पूरे कर दो। ये अगल बगल में दो से जुड़ा हुआ है, दो हाइड्रोजन, अगल बगल में जुड़ा हुआ है दो हाइड्रोजन, अगल बगल में जुड़ा हुआ है दो, कोने पे जुड़ा हुआ है केवल तीन हाइड्रोजन।
अब वन डिग्री कितने होंगे इसमें? ये कोने वाला, ये वन डिग्री कार्बन, ये वन डिग्री कार्बन और ये वन डिग्री कार्बन। वन डिग्री कितने हुए? वन डिग्री हुए सर जी तीन। वन डिग्री कितने हुए? तीन हुए। टू डिग्री बताना जरा, ये टू डिग्री, ये टू डिग्री, ये टू डिग्री, ये टू डिग्री, कितने हो गए? चार। थ्री डिग्री कितना हुआ? थ्री डिग्री ये वाला एक ही तो हुआ, एक। हाइड्रोजन कितने हैं? अरे भैया वन डिग्री से कितने जुड़े हुए हैं? तीन। वन डिग्री से कितने जुड़े हुए हैं? तीन। वन डिग्री से कितने जुड़े हुए हैं? तीन, नौ। टू डिग्री से कितने जुड़े हुए हैं? दो यहां, फिर दो यहां, फिर दो यहां, फिर दो यहां, आठ। थ्री डिग्री से कितना जुड़ा हुआ है? एक, एक। क्लियर? ओके, तो उम्मीद है आप सभी को आज की ये क्लास बढ़िया से समझ में आई होगी। इसी के साथ इस क्लास को हम यहीं पर एंड करते हैं। आप सभी बच्चों का बहुत बहुत धन्यवाद। बच्चों बढ़िया से पढ़ो और ना सारी इनकी बढ़िया से प्रैक्टिस कर लो बच्चा, ठीक है? इनकी प्रैक्टिस करो, जितनी ज्यादा आप प्रैक्टिस करेंगे उतना ज्यादा ही आपका फायदा होगा, ठीक है? मजा आया सब बच्चों को? ठीक है, तो थोड़ा सा आप ढंग से पढ़ो, सारी बातें क्लियर करो, एक एक बात बढ़िया से क्लियर होएगी। आप सभी बच्चों का बहुत बहुत धन्यवाद बच्चों, आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद।